चलो भाई फिर तो आज के लिए तुम्हारे पास काम एक और होमवर्क में जोड़ लो। प्राचेश, आज तो तुमने लाइक करनी है सारी वीडियोस, एक और होमवर्क में लगा लो। पहला सवाल आया है भाई, फेयरवेल शुरू करने से पहले बड़ी देर से ऐश्वर्या पूछ रही हैं भाई, अब तो एड्रेस करना ही पड़ेगा बच्चे का सवाल। कहा है sir, how to be constantly motivated for studies and how to imbibe the sincerity towards studies and exams for upcoming December exams. Aishwarya, हाँ यू आर मोस्ट वेलकम। हाँ फेयरवेल के लिए तुम आ गए हो, बहुत बढ़िया माज। ऐश्वर्या देखो भाई, how to be consistent and how to be constantly motivated. पहली चीज आपको समझा देते हैं ऐश्वर्या, motivation को लेकर सारे बच्चों के लिए है ये बात। Motivation एक तो ना पूरे सीए की जर्नी में आपको बता देते हैं बहुत डीमोटिवेशन है, ये रियलिटी है लाइफ की, इससे भागने की ज़रूरत नहीं है। क्या डीमोटिवेशन है? आसपास की सोसाइटी, आपके सीनियर्स, आप जो कंटेंट पढ़ रहे हैं उसको लेकर पासिंग प्रेशर कि सर फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना है, तो बहुत डीमोटिवेशन है, बहुत ज़्यादा। और उसके बाद तो सर जो कोर्स कंटेंट आता है, सर डीमोटिवेशन बहुत होती है। क्या आपको अपनी जर्नी में हो जाती थी कभी कभार? बिल्कुल हो जाती थी। नहीं समझ में आता था क्या करें भाई, कैसे कहाँ से शुरू करें, नहीं समझ में आता था, फिर क्या करें अब इस केस में, मोटिवेटेड कैसे रहें। मोटिवेटेड रहने का सिर्फ एक गोल था, एक तरीका था जो मैं यूज़ करता था, मैं वो आपको बता देता हूँ। बाकी देखो, आपको मैं बड़ी बार मल्टीपल टाइम्स ये बोल चुका हूँ, एक्सटर्नल motivation तो आपको मोटिवेट नहीं कर पाएगा। भूल जाओ कि कोई एक्सटर्नली कोई पब्लिक स्पीकर, मैं हो गया या आपके कोई और टीचर हो गए, कोई भी टीचर आपको वो बूस्ट दे सकता है जो आपको सीए क्लियर करने में मदद कर दे। ये ऐसा कभी नहीं होता, ऐसा कभी नहीं होता। ना तो कोई टीचर दे सकता है, ना कोई मोटिवेशनल स्पीकर दे सकता है। हाँ, कभी अगर तुम जैसे बहुत लो फील कर रहे हो, कभी बहुत लो फील कर रहे हो, तो जैसे कोई एक आध मेरी वीडियो उठाकर देख ली, या कोई एक आध अपने और टीचर की वीडियो, कोई मोटिवेशनल स्पीकर की वीडियो उठाकर देख ली कि थोड़ा पंप अप फील करने के लिए, कि मन नहीं कर रहा अभी पढ़ाई करने का, तो कभी पंप अप फील करने के लिए। लेकिन लॉन्ग टर्म motivation की बात कर रहा हूँ। लॉन्ग टर्म motivation सिर्फ एक चीज़ से आता है, जो मैंने अपने Personal Mentoring सेशंस में बहुत बार बोला है तुम लोगों को, वो है तुम्हारे गोल से। तुम्हारा गोल क्या है लाइफ में? अब मान लो तुम्हारा जो गोल है, तुम्हारा गोल है कि भाई हमें सीए में रैंक लानी ही लानी है, सीए बनना ही बनना है, फर्स्ट अटेम्प्ट में करना ही करना है, और इस गोल को डिराइव कर रहा है तुम्हारा एक इनर गोल कि मेरे को मान लीजिए अपना घर खरीदना है, I want to have a financial stable, I want to have financial stability in my life, I want to gift something to my parents, I want to make my parents proud, I want to make myself proud. जो भी तुम्हारा गोल है, गोल कुछ भी हो सकता है, मॉनेटरी भी हो सकता है, नॉन मॉनेटरी भी हो सकता है। कोई बोले कि सर मॉनेटरी गोल गोल नहीं होते, ऐसा कुछ नहीं है। किसी का अगर गोल है पैसा ज़्यादा कमाना है, बिल्कुल सही गोल है, सुनने की ज़रूरत नहीं है। हाँ तुम्हें कमाना है भाई, तुम्हारा गोल है, तुम्हें किसी और से वैलिडेशन लेने की क्या ज़रूरत है, वो सही है या गलत है, तुम्हारा गोल है। सबसे पहले अपना गोल बनाओ और लॉन्ग टर्म motivation में वही गोल तुम्हें मोटिवेट करेगा आगे बढ़ने के लिए। जिस दिन एक कहते हैं ना एक्सटर्नल स्पीकर से सुनकर 10-15 मिनट का motivation आएगा, एक घंटा, दो घंटे, तीन घंटे का, एक दिन का motivation आ जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। अगले दिन फिर एक वीडियो देखनी पड़ेगी motivation के लिए। पर ये जो motivation होगा ना, ये motivation फॉर लाइफ होता है। हमें जुनून था साहब, अपनी पर्सनल बात बता देता हूँ, मेरा गोल था हमेशा से, मेरा गोल था कि मेरे को फर्स्ट अटेम्प्ट में ही क्लियर करना है। आई एम नॉट सेइंग ये आपका गोल होना चाहिए, ये मेरा गोल था कि मुझे फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सीए क्लियर करना है। अब उसके लिए मुझे 16 घंटे पढ़ना पड़े या 18 घंटे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता था। मुझे पता था कि मेरे को करना ही करना है यार, मेरे पास चॉइस ही नहीं थी। मुझे था ये मेरे को किसी और को प्रूव नहीं करना था, मुझे खुद को प्रूव करना था, अपने लिए प्रूव करना था। और सीए फाइनल्स के अंदर मैंने तुम लोगों को पहले भी अपने वीडियोस के थ्रू बता रखा है, सीए फाइनल में मैंने एम किया था ए I R one के लिए। I wanted to be A I R one, मेरा आया A I R forty three. But was I sad? Absolutely not. I was very very thrilled to see my result. और first time all India ranker बनना, तुम मतलब सोच भी नहीं सकते किस लेवल की खुशी होती है जब आपको बोला जाता है और लाइफ लॉन्ग के लिए एक सर्टिफिकेट आईसीआई की तरफ से मिलता है, एक टैग मिलता है कि you are an all India ranker. तो वो एक जो एक जो फील होता है, एक वो चीज़ डिफरेंट होती है। बट हाउएवर वो मेरा एम नहीं था। एम फर्स्ट क्या था, मेरे को फर्स्ट अटेम्प्ट में सीए करना था, पहला एम। दूसरा था कि मेरे को ए I R one चाहिए। अब ड्यूरिंग my journey, कई बच्चे पूछते हैं सर आपकी जर्नी रही तो जर्नी में क्या हुआ, जर्नी में आपको क्या रोड ब्लॉक्स नहीं मिले, आपको ऐसा नहीं लगा कि सर जर्नी करते करते कहीं ना कहीं सर हम जो थे रुक गए थे जर्नी करते करते, और जर्नी करते करते डीमोटिवेशन आया? बिल्कुल आया डीमोटिवेशन। सबसे बड़ा डीमोटिवेशन बताता हूँ तुम्हें क्या आया था। मेरी एक्चुअल जर्नी है, nineteen of August is my birthday. Nineteen of August को मैं शाम को, मैं पहले इससे पहले से प्रिपेयर कर रहा था, जून जुलाई से मैं पढ़ रहा था। बोथ ग्रुप्स मेरे को देने थे, बोथ ग्रुप्स मेरे थे सीए फाइनल के। बोथ ग्रुप्स की मैं प्रिपरेशन कर रहा था। दिन की रूटीन बनाते बनाते मैंने दो महीने लगाए थे, ढाई महीने लगाए थे मैंने अपनी रूटीन को ले जाते ले जाते fifteen to sixteen hours a day of study. Study के सिक्सटीन आवर्स, इफेक्टिव आवर्स सिक्सटीन पहुंच चुका था मैं, इफेक्टिव आवर्स।
यहां पर पहुंचा था effective hours of study 16, actually मैं पढ़ रहा था, मैं 6 घंटे सोता था, 2 घंटे अपने अनप्रोडक्टिव काम, नहाना धोना, खाना खाना, ब्रेक लेना, नैप्स लेनी छोटी छोटी। 19 अगस्त को अपने बर्थडे से मैं शाम को, मैंने तुमको क्यों बोला था कि पार्टी वार्टी अभी बाहर का मत खाना, 19 अगस्त को शाम को मैं बाहर से खाकर आया कुछ खाना। 19 अगस्त साहब रात की बात है, मतलब 20 अगस्त के सुबह 4 बजे मेरे को इतनी वॉमिट्स हुई, इतनी वॉमिट्स हुई कि मैं आपको बता भी नहीं सकता। ये खाना खाकर आया, फूड पॉइजनिंग हो गई। 15 to 16 hours of effective study, I was at, at that level कि जहां पर मैं पूरे जुनून के साथ काम कर रहा था कि साहब क्लियर कर कर रहूंगा, ए I R 1 ला कर रहूंगा। पूरा कोर्स, पूरा, पूरा प्लान बना रखा था। जो रोड मैप्स तुम्हें देता हूं वो रोड मैप्स खुद के लिए बना रखे थे, पूरे चार्टर्स बने हुए थे मेरे वॉल्स पर कि ये, ये इतने इतने दिनों में कंप्लीट करूंगा। 20 अगस्त सुबह, 20 अगस्त सुबह फूड पॉइजनिंग हो गई। 20 अगस्त के बाद 21, 22, 23 तक बहुत तेज फीवर, समझ नहीं आ रहा कि ऐसा क्या खा लिया। और यहां तक बता दूं कि यहां तक मेरा पढ़ाई जो थी खत्म हो चुकी थी। 16 आवर्स से मैं 0 आवर्स पर आ चुका था। सबसे बड़ा डिमोटिवेशन था मेरी लाइफ में। तुम सोच भी नहीं सकते कितने लेवल का डिमोटिवेशन होता है ये, तुम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि जिस दिन तुम 16 घंटे से 0 आवर्स पे आ जाओगे ना, इफेक्टिव आवर्स पे, वो डिमोटिवेशन क्या लेवल का डिमोटिवेशन होता है। मतलब खुद से बंदे को लगने लगता है कि मैं कुछ नहीं कर पा रहा यार, मेरे एग्जाम है अगले एक महीने में, मेरे को प्रिपेयर करना है, मेरे रिविजनरी प्लान्स मेरी वॉल पर लगे हुए थे, सब कुछ लगा हुआ था। यहां पर टेस्ट करवाया चौबीस, 24 को जब बुखार नहीं गया, टेस्ट करवाया तो जॉन्डिस निकला, पीलिया जो आपने सुना होगा, जॉन्डिस निकला। डॉक्टर्स ने बोला इमीडिएट हॉस्पिटलाइजेशन करो, अभी के अभी हॉस्पिटलाइजेशन करो, प्रॉब्लम इतनी बढ़ चुकी है कि अब लाइफ पर आ चुक, आ सकती है। पॉइजन इतना फैल चुका था पूरी बॉडी के अंदर कि लाइफ पर आ सकता था, कि अब वो लाइफ और डेथ का सवाल हो चुका था कि वो कह रहे थे कि अब अगर आपने अभी immediately, I went to, uh, B L Kapoor, अगर किसी कोई दिल्ली में रहता है बच्चा तो उसको पता होगा बी एल कपूर, uh, करोल बाग में, वहां पर I went there and treatment के लिए। और उसके बाद इमीडिएटली पता नहीं क्या हुआ, ऐसा कुछ हुआ कि अब वो एक स्टोरी का पार्ट था, सिंपल मेरा रिकवरी का पार्ट था, जैसे भी हुई उसको छोड़ देते हैं अभी रिकवरी कैसे हुई, but the point here is that the level of demotivation that came along when I saw my reports, कि मैं 16 घंटे से, 16 घंटे से मैं 0 घंटे पर आ चुका था। और ये जो केस था डॉक्टर ने बोल दिया था कम से कम 2 से 3 हफ्ते तो आप छोड़ दो किताबें, बुक्स छोड़ दो अगले 2 से 3 हफ्ते, सोच कर देख लेना अपने पास, अगले 2 से 3 हफ्ते के लिए किताबें छोड़ देने के लिए बोल दिया डॉक्टर ने कि अगर आप अगर भी अभी भी स्ट्रेस दोगे अपनी बॉडी के ऊपर, डॉक्टर ने बोल दिया अगर स्ट्रेस दोगे तो then we can not guarantee कि आप सर्वाइव कर पाओगे इस फेज के थ्रू या नहीं कर पाओगे। डॉक्टर ने मेरे को लिटरली बोला, my mom dad were with me and this is not a story, this is actually what happened with me, ये मैं कोई स्टोरी नहीं बुन रहा यहां पर, सबसे पहले बता दूं।
डॉक्टर सेड कि दो से तीन हफ्ते छोड़ दो अपनी किताबें, बॉडी को रिकवरी टाइम चाहिए, ग्लूकोज लगाया जाएगा। मैं कुछ खा नहीं पा रहा था। जितने बच्चों ने जॉन्डिस से who have gone through this phase they know कि आप जैसे ही जॉन्डिस में कुछ खाते हो वॉमिट हो जाती है, आप कुछ नहीं maintain. I was at a peak of 16 hours of study a day. I went to 0 hours a day and I went to losing 5 to 7 kgs. I went to losing seven, 5 to 7 kgs in 2 weeks. And now there was no time left. मेरा खुद सोच कर देखो, जो प्लान्स बने हैं तुम्हारे, चार्टर्स बने हैं, खुद सोच कर देखो जो चार्टर्स बन रखे थे, 19 अगस्त से वो चार्टर क्लोज हो चुके थे, 19 सितंबर आ चुकी थी साहब। एक महीना किसी एक सीए फाइनलिस्ट से पूछ लेना, अगर एक महीना सीए फाइनल की प्रिपरेशन के बीच में एग्जाम कब से शुरू थे सर? एग्जाम शुरू थे 1 नवंबर से। पहला पेपर था अकाउंट्स का 1 नवंबर को। मैं बैठा था 19 सितंबर को वापस अपनी रूटीन पे। और एक बात बता दूं, एथलीट से पूछ लेना किसी या किसी बच्चे से पढ़ते हो, एक बार रूटीन खराब हो जाए ना, 16 से 0 पर, 16 पर पहुंचने में 2.5 महीने लगे थे, 16 पर पहुंचने में 2.5 महीने लगे थे, 0 पर आ चुका था। 19 सितंबर को शुरू कर रहा था, कितने दिन बचे थे? सितंबर के 11 दिन और अक्टूबर के आपके पास 31 डेज। ये 42 डेज का प्लान बनाया था मैंने अपने पास, आज भी वो कॉपी है मेरे पास। 42 डेज का प्लान बनाया था मैंने अपने पास कि अब जो हो गया सो हो गया। ए I R 1 एम कर कर चल रहा था, अभी भी, अभी भी हिम्मत टूटी नहीं थी। बोला था अभी भी ए I R 1 ही लेकर आऊंगा, अभी भी बोला था कि ए I R कुछ भी हो जाए ए I R 1 ही लेकर आऊंगा। अभी भी पूरा पूरा जोर लगा दिया। मतलब जब मैं यहां पर रिकवर हो गया, मैं तुम्हें क्यों मना करता था बाहर का खाना मत खाओ आखिरी 2 दिनों में, क्योंकि मेरे को पता है तुम ये डीमोटिवेशन से ना, मैक्सिमम मेरे भी कुछ फ्रेंड्स थे जिनका अभी भी मैं सुनता हूँ, मेरे कुछ जूनियर्स हैं जो बीमार हो गए थे तो पेपर ड्रॉप करना पड़ा। पेपर ड्रॉप, मेरे में वो चीज़ नहीं थी कि मैं पेपर ड्रॉप करूंगा, वो मेरी चॉइस थी। I do not advocate these things for you कि आप अपनी हेल्थ से ऊपर किसी चीज़ को लेकर जाओ। मैंने डॉक्टर्स की सुनी थी, मैं एक महीना पूरे बेड रेस्ट पे था। I, I didn't do any study, मैं सिर्फ और सिर्फ सुन लेता था, अगर मेरे कोई रिविजनरी नोट्स थे उससे भी मेरे को थकान होती थी। 1 नवंबर मेरा पेपर था, यहां से I had my 42 day road map, यहां से इजाद हुआ था रोड मैप थ्योरी का। 42 डे रोड मैप था मेरे हाथ में, रिविजन्स थी मेरे हाथ में कि मेरे को अब कितनी रिविजन्स करनी है। बेस्ट पार्ट वाज कि मैं पहले से ही प्लान बनाकर चल रहा था, तो कोर्स मैं खत्म कर चुका था। And I don't know what happened, whether God was with me और what, what I don't know. यहां से जब मैं देने गया, मैंने अपनी रिविजन्स करी 1 नवंबर को जाकर। There is another story that happened on first of November, वो फिर कभी हम बात करेंगे Personal Mentoring session में। यहां पर जाकर पता नहीं क्या हुआ, बस जो भी हुआ, I, I gave all of my exams. I said कि मैं अटेम्प्ट तो नहीं छोड़ने वाला। मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट जब गोल था तो फर्स्ट अटेम्प्ट में तो मैं दूंगा ही दूंगा और क्लियर भी करूंगा और ए I R 1 भी लेकर आऊंगा। I don't know what happened. अभी मैं रिकवरी फेज में ही था। जितनों को पता है जॉन्डिस के बाद it takes a lot of time for body to recover back.
यहाँ से हमने शुरू किया, पेपर्स दिए, and I don't know, God blessed me with AIR 43 and I was thrilled. मैंने ये भी नहीं सोचा कि यार चल अगर जॉन्डिस ना हुआ तो, तो शायद AIR 1 टच कर जाते, नथिंग डूइंग। AIR 43 आई, हमने वही जश्न मनाया जो हमने AIR 1 पे मनाना था, वही पार्टी करी, उतना ही हार्ड पार्टी किया। और इसके बाद बता दूं, इसके बाद गॉड वाज वेरी फॉर्चुनेट, मतलब गॉड, मतलब I was very lucky and fortunate, God made me very lucky and fortunate कि इसके बाद good placement, good exposure in life and everything was on track then. लेकिन ये जो फेज था ना, this one, one month, I know the level of demotivation. अब तुम कहते हो कि सर पढ़ाई नहीं होती तो motivation कहाँ से आए? यहाँ से मैंने सीखा था कि motivation ना कोई एक्सटर्नल स्पीकर नहीं दे सकता। इस एक महीने में ना बहुत मैंने motivation की वो सुनी, कहानियाँ सुनी, बहुत मोटिवेशनल स्पीकर से बात करी, सुना, कुछ नहीं हुआ। जब ये इंटरनली निकल कर आया ना कि भाई करना है तो करना है, वो दिन था 19 सितंबर का जिस दिन हम खड़े हुए और किताबें खोली और सीए फाइनल का सिलेबस, दोस्त सीए इंटर नहीं था, ca foundation नहीं था, सीए फाइनल की किताबें उठाकर देख लेना, अपने सीनियर से पूछ लेना सीए फाइनल किस चिड़िया का नाम है। तुम आज एक्स पढ़ रहे हो तो सीए फाइनल तुम्हारे हिसाब से ट्वेंटी एक्स है। जितना कोर्स तुम्हारा है ना, 8 सब्जेक्ट्स हैं, 4 नहीं 8 सब्जेक्ट्स हैं, और वो भी फुल फ्लेजेड सब्जेक्ट्स हैं जिनके साथ, जिनके साथ टेक्निकलिटीज जुड़ी हुई हैं। ऐसे नहीं सिंपल सब्जेक्ट है, 12वीं में पढ़ा था तो यहाँ पर आकर पेपर दे दिया, ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनके साथ सर टेक्निकल चीज़ें जुड़ी हैं। तो motivation इंटरनली आता है। वो जब जुनून होगा ना कि नहीं सर खड़ा होना है, डॉक्टर्स ने मना कर दिया था, कोई बात नहीं, मैंने बोला कोई बात नहीं, 3 हफ्ते ही है ना। I replanned, I said no problem, I would replan. अभी एक वीडियो में बताया था Vipul Dhall वाले चैनल पे, रीप्लानिंग का धोनी का एग्जाम्पल लेकर समझाया था रीप्लानिंग कितनी ज़रूरी है। वो वीडियो देख लेना, नहीं देखा तो। रीप्लान किया, अपना चार्टर फिर बनाया, फिर रिवीजन करी, और आज देख लो आप लोगों के आगे है फॉर लाइफ लॉन्ग। अगर उस टाइम पर क्विट कर देता, अगर उस टाइम पर क्विट कर देता कि साहब डीमोटिवेट होकर 19 सितंबर को क्विट कर देता कि नहीं मैं नहीं कर सकता, अगला मई में अटेम्प्ट दूंगा, अगला मई में अटेम्प्ट दूंगा। Nobody knows, I am, I, I am very, I am being very honest with you, nobody knows. ये मई तक AIR होती, फर्स्ट अटेम्प्ट होता, मेरी जॉब प्लेसमेंट होती, मेरा एक्सपोजर होता या ना होता। दिस वाज दैट motivation कि उस दिन क्विट नहीं किया ना, उस दिन क्विट नहीं किया ना जब लग रहा था कि यार छोड़ देता हूं, अभी कितने दिन ही रह गए। मेरे दोस्त लगे पड़े थे, 42 डेज थे, लगे पड़े थे स्टडी करने में। उस दिन सोच लिया था कि अब किसी दोस्त से बात नहीं करनी, उस दिन फोन स्विच ऑफ कर दिया था, अब खुद सेल्फ स्टडी करना है, अब छोड़ दो सारी दुनिया से, निकल गए वो लोग, सब आगे निकल गए। तुम बोलते हो ना कि मैं तुम्हें क्या कहता हूं, जब पढ़ाई कर रहे हो तो अपनी स्पीड पर चलो। क्यों? क्योंकि जब सब आगे निकल जाते हैं ना तो डिमोटिवेशन और आ जाता है। अब मेरे को पता था वो सब आगे निकल चुके हैं, मेरा भी पीयर ग्रुप था, तुम्हारा पीयर ग्रुप है, मेरा भी पीयर ग्रुप था, सब आगे निकल चुके थे।
मैं तो रेस में बहुत पीछे रह गया था साहब, एक महीना पीछे चल रहा था अपनी रेस में। अब तो ये एक महीना और फिर आगे वो जो कवर कर रहे हैं वो कवर करना था मेरे को। कैसे कवर करता? सेल्फ motivation, बस वही एक चीज़ थी जो मेरे हाथ में थी। और उस दिन फ़ोन स्विच ऑफ करके बोल दिया था किसी दोस्त से बात नहीं करूंगा, अब तो सीधा एक नवंबर को ही मिलेंगे जब मिलेंगे। और एक नवंबर के बाद सत्रह नवंबर को एग्जाम्स खत्म थे, उठाकर देख लेना डेट शीट यहाँ पर तुम्हारे पास दो हज़ार अट्ठारह का अटेम्प्ट था मेरा, उठाकर देख लेना दो हज़ार अट्ठारह का यही डेट शीट थी। सत्रह नवंबर को खत्म थे, बीच में दिवाली भी थी बाय द वे। किसी बच्चे को लग रहा हो कि सर दिवाली आ रही है कैसे प्रिपरेशन करेंगे, किसी बच्चे के मन में ऐसे ख्याल आ रहे हों कि सर दिवाली आ रही है, बर्थडे आ रहा है, सर कैसे करेंगे, तो बता देता हूं दोस्तों, एक नवंबर को पेपर था, तीन नवंबर को पेपर था, पांच नवंबर को पेपर था, सात नवंबर की दिवाली थी। सब लोग एंजॉय कर रहे थे। मैं अभी अभी अपनी हेल्थ इश्यूज से डील कर कर उठा था। क्या चॉइस था मेरे पास? दिवाली सेलिब्रेट करूं? मैंने अपने आप को उस दिन ही बोल दिया था, एक दिवाली है विपुल, एक दिवाली, एक दिवाली छोड़ दे बस, एक दिवाली की बात है ना, सीए फाइनल तो इसी बार देना है तूने, अगली बार थोड़ी ना देना है, अगले साल जश्न मनाएंगे दिवाली पे। तो देख इस बार सबको सेलिब्रेट करने दे दो हज़ार अठारह की, आगे आने वाले जितने साल होंगे दो हज़ार अठारह, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, जितने सैटरडे संडे होंगे, जितनी दिवाली दशहरे होंगे, सारे मनाएंगे और खूब जश्न मनाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक दिवाली की ही तो बात है, सिर्फ सीए फाइनल एक ही तो दिवाली मांग रहा है, और उसने ली भी एक ही दिवाली साहब। आज की डेट में, आज की डेट में अब जो दिवाली आने वाली है, कोई टेंशन थोड़ी ना है। दो दिन पहले छुट्टी है, अब तुम्हारा बैच खत्म, अब हमारे पास हमारी छुट्टी है, फुल एंजॉयमेंट करेंगे, घूमने जाएंगे, कोई क्या तकलीफ है। एक बार सीए की डिग्री आ गई ना, एक बार बन गए ना ऑल इंडिया रैंकर, क्या तकलीफ है। उसके बाद तो फिर मौज ही मौज है ना। उसके बाद तो गुड कंपनीज आपको प्लेसमेंट के लिए बुला रही हैं, आपको गुड कंपनीज बुला रही हैं प्लेसमेंट के लिए, आपको बड़े बड़े फर्म्स बुला रही हैं पार्टनरशिप के लिए, आपको डिमांड इतनी ज़्यादा है कि आप इस टाइम पर इतना टाइम नहीं बच रहा कि आप सबकी डिमांड को फुलफिल कर पाओ। बात समझ में आ रही है? तो इसीलिए अभी दिवाली आ रही है, आगे भी तुम्हें बता रहा हूँ, एक दिन की तुम्हें छुट्टी इसलिए दी ही दी है मैंने एक्स्ट्रा, मेरे दिमाग में था ये चीज़ कि अब एक काम करो, अगर किसी का मन है कि भाई सर चार नवंबर की दिवाली है, सेलिब्रेट करने का बहुत मन है फैमिली के साथ, कल फिर दबाकर पढ़ लेना जो तुमने चार नवंबर को रिविजनरी प्लान के हिसाब से तो तुमने करना था, और दिवाली को आधे दिन की छुट्टी ले लेना अगर बहुत मन करता है तो। अगर बहुत मन करता है तो कि नहीं सर दिवाली है, बाहर जाने का मन करता है, लाइट्स होती हैं, फेस्टिव मूड होता है, रिलेटिव्स होते हैं, आधे दिन की छुट्टी ले लेना। एक दिवाली की बात है, एक दिवाली की ही तो बात है। CA foundation क्लियर हो गया तो इंटर में तुम आ ही गए, उसके बाद जब दिवाली आएगी तो देख लेंगे, ये पाँच साल का ही तो कोर्स है, उसके बाद तो तुम्हारे पास साठ साल की उम्र पड़ी है ना। अगर एवरेज लाइफ, अगर आज तुम कितने साल के होगे, सत्रह से अठारह साल के बच्चे होगे अभी तुम, या 20 साल के भी हो तो 25 साल प्लस ये 65, 85 ईयर्स तो नॉर्मल तुम जी ही जाओगे, 80 से 85 ईयर्स तो जी ही जाओगे, बाकी 60 साल दिवाली सेलिब्रेट कर लेना। मना नहीं कर रहा, आधे दिन की छुट्टी ले लेना, अभी पढ़ाई पर फोकस करना, फाउंडेशन क्लियर कर लोगे तो क्या तकलीफ है यार, फिर तो पूरी लाइफ ही गोल्डन है ना अपने पास। तो ये आप सबकी, ये सबकी जर्नी है। आप किसी भी, किसी से भी पूछ लो कि कोई भी सक्सेस स्टोरी, आप मुझसे पूछते थे सर जर्नी बताओ, जर्नी बताओ, ये आखिरी दिन के लिए रखी थी तुम लोगों के लिए। ये जर्नी जब भूल जाओ ना तो खुद सोच लेना, जब मैं बाहर से खाने को मना करता था, एक दिन एक नोट लिखवाया था एग्जाम टिप में, स्टॉप ईटिंग फ्रॉम आउटसाइड, वो कहाँ से लिखवाया था? वो यहीं से लिखवाया था, क्योंकि एक महीना मैं बर्बाद करके आया था। और मैक्सिमम बच्चे इसके बाद नहीं उठ पाते। 90% बच्चे ऐसे होते हैं जो कहते हैं नेक्स्ट अटेम्प्ट, अब नहीं दे सकते, बहुत डीमोटिवेशन हाई है। और नेक्स्ट अटेम्प्ट की रियलिटी बताऊं, नेक्स्ट अटेम्प्ट की रियलिटी बताऊं, यहां पर अगर एक्स डीमोटिवेशन था ना तो नेक्स्ट अटेम्प्ट में थ्री एक्स हो चुका होता है। पूछो क्यों, पूछो क्यों डी सर थ्री एक्स क्यों हो जाता है? क्या हमारे गोल्स बदल जाते हैं, प्रायोरिटीज बदल जाती हैं? नहीं, प्रायोरिटीज भी वही हैं, गोल भी साहब वही है, बस पीयर ग्रुप आगे निकल गया साहब, और हम पीयर्स को देखना नहीं छोड़ सकते। We are a social animal, we can not let go our peers. हमारे पीयर्स, मेरे सर, मेरे साथ यहाँ पर बैच में ना बहुत सारे बच्चे थे, आ, आज हम 900 बच्चों का बैच हो चुका है, 5000 से ज़्यादा बच्चे आज यूट्यूब पर हैं, 1000 हम पहुंचने वाले हैं टेलीग्राम पर। तुम्हारे सामने ही तुम्हारे पीयर्स इकतीस दिसंबर, जब अभी दिसंबर के पेपर देकर आओगे ना, 19 दिसंबर को रिजल्ट आएगा। यहाँ पर अटेम्प्ट जो स्किप कर जाएगा ना, अटेम्प्ट स्किप कर देता हूँ सर, अटेम्प्ट स्किप कर देता हूँ, अभी लग नहीं रहा, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा। अरे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा तो मेहनत करो ना सर, 16 से 18 घंटे, 6 घंटे, आज भी 6 घंटे सोता हूँ मैं। सीए फाइनल्स की रूटीन आज भी नहीं गई मेरी, आज भी 6 ही घंटे की रूटीन है मेरी। रात को अगर 12 बजे तक सोता हूँ तो सुबह 6 बजे उठ जाता हूँ। तुम कभी भी 6 बजे सुबह मैसेज कर देना, 6 बजे उठा होता हूँ मैं, 8 बजे तुम्हारी क्लास लेने बैठता हूँ। यहाँ पर ये अपना सेल्फ टाइम है 6 से 8। आज भी 6 बजे उठता हूँ। ये नहीं है कि सर आप यहाँ पर 7:50 पे उठते होगे तो आप आठ, 8 बजे आते हो, ऐसा कुछ नहीं है। मैं पहले ही उठा होता हूँ तुम सबसे। बात समझ में आई? तो आज भी तो अगर लग रहा है ना प्रिपरेशन नहीं हुई तो मेहनत करो, प्रिपरेशन हो जाएगी, टाइम कम नहीं है, नीयत की बात होती है बस। यहाँ पर अगर मेरी नीयत ना होती ना ये 42 डेज में उठने की, तो यहाँ पर मेरे पास भी एक सिंपल, मेरे, मेरे को तो कोई ब्लेम भी ना करता। तुम्हें क्या लगता है मेरे को कोई ब्लेम करता है यहाँ पे? मेरी फैमिली ब्लेम ना करती, मेरे पीयर्स ब्लेम ना करते, मेरे रिलेटिव्स ब्लेम ना करते। सर बीमार था, हॉस्पिटल तक नौबत, नौबत पहुंच चुकी थी, मैं एडमिट नहीं हुआ था, वो सेपरेट चीज़ है। क्यों नहीं एडमिट हुआ था उसका भी एक रीज़न है, वो फिर कभी बात करेंगे डिटेल। हॉस्पिटल तक बात पहुंच चुकी थी, रिपोर्ट्स इतनी खराब हो चुकी थी, वेट लूज हो चुका था, खत्म हो चुका था। मैं भी हिम्मत हार जाता ना कि 42 डेज ही तो रह गए हैं, छोड़ देता हूँ यार, अगली बार दे दूंगा, क्यों लाइफ पर इतना प्रेशर लेना। अगर किसी की हेल्थ से नहीं निकलता तो मत लो, मैं एडवोकेट नहीं करता इन चीज़ों को कि तुम अपनी हेल्थ से ये प्रेशर लो।
बिल्कुल ज़रूरत नहीं है इतना प्रेशर लेने की। क्या मेरे लिए ज़रूरी था एज एन इंडिविजुअल? अगर इस इस प्रेशर को लेकर, सुनो मेरी बात, एक और बात याद रखना, अगर इस प्रेशर को लेकर मेरी हेल्थ खराब हो जाती और डिटीरियोरेट हो जाती ये हेल्थ और खराब हो जाती, कौन रिस्पॉन्सिबल होता? पता है कौन रिस्पॉन्सिबल होता? सिर्फ एक ही बंदा रिस्पॉन्सिबल होता, वो था विपुल ढल। क्योंकि I took a call knowingly that हाँ जी बिल्कुल मेरी तबीयत खराब है, लेकिन मैंने देखो कैसे प्लान किया कि एक उन्नीस अगस्त से उन्नीस सितंबर खुद को पूरा रिकवरी टाइम दिया। बाय दिस टाइम मैं रिकवर होना शुरू हो चुका था। उसके बाद मैंने डिसीजन लिया, अगर किसी की हेल्थ अलाउ नहीं करती तो प्लीज़, अगर हेल्थ अलाउ नहीं करती तो खुद के डिसीजंस अगर खुद लोगे तो याद रखना जो भी होगा you would be responsible. Don't take this decisions in emotional pressure. Emotional pressure में मत आना। लाइफ में तुम्हें हमेशा बोला है 18 प्लस हो चुके हो, अपने डिसीजंस खुद लेने शुरू करो। अपने डिसीजन जब आज से खुद लेने की आदत पड़ेगी ना तो करियर में सक्सेस मिलेगा। आज से ही तुम्हारे डिसीजंस क्या हैं आप बता दो क्या करना है, आप बता दो कैसे करना है, कैसे करना है सिखा दिया, लेकिन क्या करना है वो तुम्हें डिसाइड करना है। मैं थोड़ी ना रिस्पॉन्सिबल होऊंगा तुम्हारे करियर के लिए। कौन अपने करियर के लिए खुद रिस्पॉन्सिबल है? तुम लोग खुद। अगर हेल्थ पर बात बनकर आ रही है, अब तुमने तबीयत खराब कर ली है, हेल्थ पर बात बनकर आ रही है, तो भाई इन्फॉर्म्ड डिसीजन लो, डॉक्टर से बात करो, डॉक्टर से पूछो। ऐसे नहीं अपने आप ही कि नहीं मैं ठीक हो जाऊंगा। मैंने भी डॉक्टर से पूछा था, डॉक्टर ने बोला था देखो उन्नीस सितंबर तक उस लेवल पर आ जाओगे कि तुम शुरू कर सकते हो दोबारा करना। एक महीना बेड पर था, एक महीना बेड पर भी था, वो भी फेज था बीच में। बात समझ में आई? तो अपना ध्यान रखो। बाकी छोटी सी तुम लोगों को ये स्टोरी सुनाई है, इसको अपने पास एज अ रेफरेंस रखना। लेकिन ये नहीं है अगर किसी की तबीयत खराब हो जाए तो मेरे को कभी किसी के पेरेंट्स से ये सुनने को ना मिले कि सर आपने ये चीज़ बोली थी कि आपने ये चीज़ करी तो हमारे बच्चे ने देखो यही वाली सेम चीज़ अपने हेल्थ पर खुद, ये हेल्थ पर इसने अपने पास एक क्वेश्चन मार्क बना दिया कि हेल्थ से ये खेल गया। हेल्थ से मत खेलना, पहले डॉक्टर से एडवाइस लेना। अगर डॉक्टर सजेस्ट करता है, मुझे डॉक्टर ने किया था सजेस्ट कि हाँ देखो उन्नीस से कर सकते हो शुरू, लेकिन रिस्क है, कर सकते हो लेकिन रिस्क है, लेकिन वो motivation और जुनून था और गॉड की ब्लेसिंग थी कि वो निकल गया फेस। लेकिन हेल्थ पर प्लीज अपनी हेल्थ पर किसी चीज को मत लेना, फिर बोल रहा हूं ये बात याद रखना। बाकी अपनी जो प्रिपरेशन कर रहे हो उसके लिए बता देता हूं सेकंड चीज, जो प्रिपरेशन कर रहे हो अपने पास उस प्रिपरेशन से रिलेटेड कमिटेड रहो। इस टाइम पर ये टाइम वो नहीं है जब तुम्हारे दिमाग में इंस्टाग्राम फेसबुक पर चलती हुई जो लोगों की ग्लैमरस लाइफ तुम्हें दिखती है कि हाँ सर वो देखो इंस्टाग्राम पर हम देखते हैं वो कहाँ कहाँ घूम रहा है, टिकटॉक पर हम देखते हैं वो कितना पैसा कमा रहा है, यूट्यूब पर देख रहे हैं सर देखो वो कितना फेमस हो गया, एक वीडियो उसकी वायरल हो गई। तो ये सब चीज़ें ना, ये सब चीज़ें ना पॉइंट वन परसेंट लोगों के साथ होती हैं। नाइन्टी नाइन पॉइंट नाइन परसेंट लोगों को ना हार्डवर्क करना पड़ता है।
और हम वो आज हार्डवर्क कर रहे हैं। समझ में आया ना? ये जो तुम्हें लग रहा है ना कि जो टिकटॉक से तुम देखते हो, यूट्यूब पर गेमिंग चैनल्स, मैं देखो मैं किसी चीज़ को मना नहीं करता लाइफ में, तुम्हें करना है बिल्कुल करना, अपने करियर में बिल्कुल करना। पहले स्टडीज पर फोकस रहना चाहिए, पहला फोकस स्टडी, दूसरा फोकस ये कर लेना यूट्यूब और टिकटॉक। यहां पर एक परसेंट को सक्सेस मिलती है और यहां पर 99% लोग साहब हार्डवर्क कर कर बनते हैं। यहां पर सीए में ना अगर हार्डवर्क करोगे, अपना 100% डालोगे तो 200% कह रहा हूं सक्सेस मिलेगी। और ये शॉर्ट शॉर्ट है कि ये लाइफ लॉन्ग की सक्सेस है। एक और बात बता दूं, लाइफ लॉन्ग तक तुम लोगों को बुलाया जाएगा सीए, लाइफ लॉन्ग तक मेरे नाम के आगे ये दो अक्षर जुड़ चुके हैं, ये दो अक्षर मेरे नाम के आगे लाइफ लॉन्ग तक जुड़ चुके हैं। जब तक अब ये, जब तक ये लाइफ है तब तक ये दो शब्द रहेंगे सीए, अनटिल अनलेस हम कोई कोड ऑफ कंडक्ट से बाहर जाकर काम कर दें और आईसीएआई हमारी मेंबरशिप कैंसिल कर दे, पर ऐसे काम कोई करता नहीं है और इतने एक्सटर्नल हम इतने ज़्यादा वहां उस लेवल तक नहीं जाते। तो बात वही समझना, बात का मतलब समझना कि सर यहाँ पर ये दो शब्द जुड़ चुके हैं, यहाँ पर ये सर सारी शॉर्ट टर्म सक्सेसेस हैं जो आप लोगों को दिख रही है। एक दो, तुम खुद सोच कर देखो, जिसको तुम दो साल पहले फॉलो करते थे आज के उसको खुद आज भी फॉलो करते हो। तुम खुद देखोगे नब्बे परसेंट लोगों को जिनको तुम फॉलो करते थे आज से दो साल पहले, आज तक तुम्हें उनका नाम भी याद नहीं होगा, आज तक उनका नाम भी याद नहीं होगा। तो क्या फायदा है ऐसे करियर का? तुम लोगों को अपने पास जहां पर हो ना, मोटिवेटेड रहो जहां पर तुम हो अभी इस टाइम पे, मोटिवेटेड रहो कि सर सीए बनने आए हैं तो सीए बनेंगे अपने पास। जब इस कोर्स में एनरोल किया है, इधर उधर की बातों से थोड़ा सा प्रिपरेशन करते हुए इन सब चीज़ों से ना, टिकटॉक, इंस्टाग्राम, कि सर उनकी लाइफ बड़ी ग्लैमरस लग रही है, वो मेरे दोस्त देखो घूम रहे हैं, घूमने दो, घूमने दो। मेरे भी दोस्त घूमते थे, तुम्हें क्या लगता है बाकी हम लोग, हम लोगों के क्या दोस्त वगैरह घूमने नहीं जाते थे? हमारे टाइम पर इंस्टाग्राम नहीं था, सब कुछ था, फेसबुक भी था, इंस्टाग्राम भी था, समझ में आ रहा है। लेकिन फिर भी, लेकिन फिर भी क्या है ना, अपनी रिस्ट्रिक्शंस रखो कि हाँ मैं दिन में 10 से 15 मिनट अपना इंस्टाग्राम देखूंगा, उसके बाद मैं इंस्टाग्राम नहीं देखूंगा। दिन में मैं 30 मिनट्स के लिए फ़ोन उठाऊंगा अगर मेरे को उठाना है, मैक्सिमम पूरे दिन में, उसके बाद मैं फ़ोन नहीं उठाऊंगा जब तक मेरे पेपर नहीं हो जाते। पेपर हो जाएंगे 17 दिसंबर के बाद तुम्हें कोई पूछेगा भी नहीं। एक बात बता दूं तुमको, 13 पेपर कब है, 13, 15, 17 और 19, सॉरी 19 के बाद तुमको कोई पूछेगा भी नहीं कि तुम क्या कर रहे हो। फिर आराम से न्यू ईयर मनाना जब तक रिजल्ट नहीं आ रहा, मजे करना आराम से 31 दिसंबर तक, 1 जनवरी 31 दिसंबर आराम से मनाना जब तक रिजल्ट नहीं आता। बात समझ में आ गई तुमको? अभी थोड़ा सा रिस्ट्रिक्ट करो, तब तुम पूरा दिन 24 घंटे बैठे रहना इंस्टाग्राम पे, कोई नहीं पूछेगा, ना तो विपुल सर बोलेंगे ना घर वाले बोलेंगे। लेकिन आज जरूरी है, आज जरूरी है काम करना। जो आज काम नहीं करेगा ना, फिर वही फेलियर आएगा, फेलियर आएगा तो डीमोटिवेशन आएगा, दोस्त आगे निकल गए, हमसे सीए नहीं होती, सीए में तो फेलियर ही है, हम तो सक्सेस हो ही नहीं सकते। ये सारी बातें सब फिर तभी आती हैं जब मेहनत नहीं करी होती स्टार्टिंग से। बात समझ में आ गई?
आज रिस्ट्रिक्ट कर कर चलोगे तो लाइफ लॉन्ग के लिए एक डिसिप्लिन मेंटेन होगा। आज भी मैं अपने फ़ोन पर ज़्यादा देर नहीं लगता, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, ये सब चीज़ें आज भी वैसे ही हैं जैसे सीए फाइनल्स पर थी। एक टाइम वन टाइम शाम को देख लिया, एक बार सुबह देख लिया, थोड़ा सा जो बाकी अपना काम कर रहे हैं उस काम पर भी फोकस रखना पड़ता है। समझ में आया? बाकी अपना अपने पास बाकी अपने पास देखो, स्ट्रेस किसी चीज़ का मत लेना। तीसरी चीज़, स्ट्रेस किसी चीज़ का भी मत लेना अपने पास कि सर ये चीज़ नहीं हो रही है, वो चीज़ नहीं हो रही है। देखो स्ट्रेस लेने से कुछ भी नहीं होगा। स्ट्रेस लेकर रोने लग जाओगे कि नहीं सर ये तो नहीं हो रहा, समझ में नहीं आ रहा कैसे होना है, कुछ नहीं होगा। अगर एक पॉइंट पर एक चीज़ नहीं समझ में आ रही, लेट सपोज मैंने एनपीओ अकाउंट्स उठाया, सर मुझे एनपीओ तो समझ में ही नहीं आ रहा, क्या करूं? एनपीओ तो सर समझ में नहीं आ रहा, क्या करूं अब? कोई दिक्कत नहीं है, अभी नहीं समझ में आ रहा, एक काम करो, कंपनी कर लो, पार्टनरशिप कर लो और बिल्स ऑफ एक्सचेंज कर लो, बीआरएस कर लो, सिंपल टॉपिक से शुरू करो, कॉन्फिडेंस बिल्ड कर लो। जब वो कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाएगा एनपीओ में वापस आओ, फिर एक बार फ्रेश माइंड से अगले दिन एनपीओ को उठाकर देखो। हाँ सर एनपीओ के फिर पहले कॉन्सेप्ट पढ़ो, रीड कर कर देखो, फिर एक दो क्वेश्चंस कॉपी में से सिर्फ रीड करो, कैसे सॉल्व करे तुमने, सर ने कैसे बताए कि पहले ढांचा बनाओ, पी बी टी लगाओ कि कहां पर जाना चाहिए, उसके बीच में लाइंस बनाओ, जो जो सर ने तुमको सारी चीजें लिखवाई थी कि ऐसे ऐसे ट्रिक्स सॉल्व करोगे तो हो जाएगा, वो सारी चीजें रिवाइज करो, एक दो क्वेश्चंस को रीड करो, फिर एक क्वेश्चन खुद ट्राई कर कर देखो, बेशक आधा घंटा क्यों ना लग जाए। अगर एक क्वेश्चन सॉल्व हो गया motivation मिलेगा, दूसरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया और motivation मिलेगा, तीसरा क्वेश्चन हो गया और motivation मिलेगा, चौथे क्वेश्चन से कहोगे एनपीओ आ गया, जो पहले नहीं आ रहा था एनपीओ आ गया, वो भी आ गया, छोड़ने की जरूरत नहीं है। पंद्रह से बीस मार्क्स का क्वेश्चन है। बात समझ में आ गई? तो अपने पास डीमोटिवेट मत होना, स्ट्रेस मत लेना। स्ट्रेस को कैसे रिलीव करना है, अपने पास अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाए तो सर बहुत अच्छे अच्छे मोटिवेशनल स्पीकर हैं, संदीप महेश्वरी सर हैं, इतने बढ़िया मोटिवेशनल स्पीकर हैं वो, उनकी कोई पाँच मिनट की एक वीडियो देख लो, उनकी पाँच मिनट की वीडियो देख लो, हमारी कोई वीडियो देख लो। अगर तुम्हें लगता है कि हमने तुम्हें कहीं पर, संदीप सर ने कहीं पर अगर तुम्हें मोटिवेट किया है लाइफ में, पाँच मिनट की एक वीडियो उठाकर देख ली मोटिवेशनल, थोड़ा बूस्ट मिल जाता है। कोई चीज़ नहीं समझ में आती, थोड़ा बूस्ट मिलता है लाइफ में काम करने के लिए, आगे बढ़ने का बूस्ट मिलता है। समझ में आया? बाकी यही छोटे छोटे पॉइंट्स थे मेरे आपके लिए। क्विट करना, क्विट देखो कर सकते हो, पर क्विट करना ना ऑप्शन नहीं होता। अपनी हेल्थ को ठीक रखना, इसी टाइम से प्लीज़ बाहर से खाना बंद कर देना। अगर बाहर से मंगा रहे हो प्लीज़ अपनी टंग्स को कंट्रोल करो, कम से कम नहीं तो 19 दिसंबर तक तुमने अब बाहर से कुछ नहीं खाना, क्योंकि अब अगर तबीयत खराब हो गई ना, अब डिमोटिवेशन जो आएगा ना तुम लोगों के पास एक महीना, अभी तक तुम वो उस लेवल ऑफ मेच्योरिटी पे नहीं पहुंचे हो कि तुम दोबारा से उसको पिकअप कर पाओगे। यहां से पता है क्या होगा, जो मैंने प्लान दे रखा है रिवीजन प्लान, रिवीजन प्लान तुम कहोगे सर नहीं हो पा रहा है, डिमोटिवेशन हो रहा है।
नहीं, अगर रिवीजन प्लान नहीं हो पा रहा ना, सेल्फ प्लान करो। सर आपके प्लान में मज़ा नहीं आया, आपने जो रिवीजन प्लान दिया था 90 डे नहीं कंप्लीट कर पाते हम, सेल्फ प्लान करो। सर नहीं कर सकते 3 रिवीजन्स जो आपने बोली हैं, मैंने कहा कोई बात नहीं, 2 तो अच्छे से कर सकते हो, सेल्फ प्लान करो। तब भी तुम्हें कहा था सेल्फ प्लानिंग सीखो। मैं तुम्हें कभी कहता ही नहीं तुम मेरे ऊपर डिपेंडेंट रहो। क्यों रहते हो मेरे ऊपर डिपेंडेंट? अगर किसी दिन लेट सपोज अगर मैंने नहीं मोटिवेट किया या मैंने नहीं गाइड किया या मैंने नहीं रोड मैप दिया, अगर एक क्लास में भी मैंने नहीं रोड मैप दिया तो तुम्हारी लाइफ में कभी रोड मैप की कमी नहीं होनी चाहिए। अपने रोड मैप्स खुद बनाने सीख जाओ खुद। अब तुमको मैं सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ लेकर जा रहा हूं, 18 प्लस हो चुके हो, बाकी सारे काम भी तुम खुद करते हो अपने अपने आप। सेल्फ सफिशिएंसी की तरफ जाओ, खुद करने लग जाओ अब अपने काम। हाँ, अगर कोई और नहीं कर रहा हम खुद करेंगे। सर प्लान नहीं दे रहे हम खुद बनाएंगे। सर नहीं रिवर्ट कर रहे हम खुद सॉल्यूशन ढूंढ कर लाएंगे। क्या फर्क पड़ता है? खुद सीखोगे ही ना, गलत करोगे। तुम्हें क्या लगता है ये सारे लॉजिक्स, तुम्हें क्या लगता है ये जो सारे लॉजिक्स जो आज तुम्हारे सामने मैंने बिल्ड करे, ये इंश्योरेंस से रिलेटेड, ये क्लेम से रिलेटेड, ये जो सारे लॉजिक्स बिल्ड करे तुम्हारे आगे, ये किसी ने हमें इस तरीके से पेपर पर लिख कर दिए थे कि हाँ इसको रट लो, और रट्टा मार लिया होता आज जिंदगी में तो रट्टा मार कर ये लॉजिक्स दिमाग में याद रह जाते। जिन कहानियों के थ्रू, जिन स्टोरीज के थ्रू तुम्हें तुम्हें याद करवाता हूँ, ये स्टोरीज मैंने खुद के लिए बिल्ड करी थी पहले। जब मैं सीए फाइनल्स पढ़ रहा था, ये स्टोरीज मैंने खुद के लिए बिल्ड करी थी। इन स्टोरीज के फॉर्म में चैप्टर्स को याद किया था कि चैप्टर्स में हो क्या रहा है। समझ में आया? ये स्टोरीज थी जिन्होंने मुझे याद करवाया था कि अच्छा एनपीओ में जाते हैं तो हम एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन खोल रहे हैं। पीबीडीडी में पहले पीबीडीडी का बैलेंस जो है, मतलब प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट पहले एडजस्ट होगा, जो प्रोविजन अभी पड़ा हुआ है बैड डेट जो है वो पहले प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट से एडजस्ट होगा, फिर पीएनएल पर जाएंगे। ये सारी स्टोरीज खुद बनाई थी अपने लिए। रिटायरमेंट पर पार्टनर जा रहा है तो रिटायरमेंट पर जाते जाते क्या क्या लेकर जाएगा मुझसे, ये सारी स्टोरीज खुद के लिए बनाई थी। एडमिशन के लिए आ रहा है तो पार्टनर आकर सबसे पहले क्या बोलेगा, साहब मुझे गुडविल चाहिए, साहब मुझे ये चाहिए, साहब मेरे को ये रीइम्बर्स करो। समझ में आ रहा है? ये अपने लिए स्टोरीज खुद बिल्ड करो। अकाउंट्स में तो तुम्हारे लिए कर दी, बाकी सब्जेक्ट्स के लिए भी बिल्ड करो। ये मत बोलो कि सर बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़ा दो, क्योंकि मैं नहीं पढ़ाऊंगा। मैं आज ही बोल रहा हूं, मैं नहीं पढ़ाऊंगा तुमको बाकी सब्जेक्ट्स, मैं सिर्फ अकाउंट्स पढ़ाऊंगा। लेकिन अकाउंट्स ऐसा पढ़ाऊंगा कि जब तुम सीए बन जाओगे ना तो लोग तुमसे पूछेंगे कि यार ये लॉजिक्स कहां से मिले तुम्हें, ये लॉजिक्स कहां से डेवलप करे अकाउंट्स के, ये स्टोरीज कहां से आई, ये रोड मैप्स कहां से आई, ये इतना स्ट्रॉन्ग कैसे हो गया तुम्हारा अकाउंट्स। इतना स्ट्रॉन्ग कर दूंगा सीए फाइनल के लेवल तक, इतना स्ट्रॉन्ग कर दूंगा लॉजिक्स को कि कोई चाह कर भी एंट्री घुमा लेना। तुम मेरे साथ, मैं I dare you, I dare you right now, तुम चाह कर भी एंट्री लिख दो यहां पर कोई भी, तुम एंट्रियों में मेरे को घुमा कर दिखा दो। तुम लोग जो सोच सकते हो ना उस उससे ऊपर की एंट्री सोचकर तुम्हें बता सकता हूं कि ये वाली एंट्री होती है। एंट्रीज को कंबाइंड एंट्री भी कर सकता हूं, कोई ब्र, कोई ब्रैगिंग नहीं कर रहा तुम्हारे आगे कि मेरे को ज्यादा आता है, ऐसा कुछ नहीं है, मुझे ज्यादा बिल्कुल नहीं आता, तुम्हारे ही लेवल पर था, मेहनत करी है। कंबाइंड एंट्री भी कर सकता हूं और ब्रेक कर कर भी एंट्री कर सकता हूं। समझ में आया? दोनों लेवल पर एंट्री कर सकता हूं। जब क्लास में करता था कंबाइंड भी सिखाता था, ब्रेक कर कर भी सिखाता था, आज की क्लास में भी सिखाई।
ये सिर्फ और सिर्फ लॉजिक्स थे अकाउंट्स के, जो मेरे दिमाग में फ्लो करते थे अकाउंट्स के लॉजिक। और इसी तरह मेरा मैथ्स भी स्ट्रांग था। बच्चे कहते हैं सर मैथ्स तो रटना होता है, फॉर्मूला रट लो, आज तक नहीं रटा फॉर्मूला। अपने कॉलेज में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड सिक्योर किया था मैथ्स में, जिसको मार्कशीट देखनी होगी पूछ लेना। स्टैट्स और मैथ्स था, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड था, मेरे कॉलेज का पेपर था, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड था मैथ्स में। समझ में आया? तो ऐसा नहीं था बॉर्न जीनियस था। सेवेंथ स्टैंडर्ड में बॉर्न जीनियस नहीं था, यही समझा रहा हूं, हार्डवर्क का मतलब समझा रहा हूं। हार्डवर्क का मतलब सेवेंथ स्टैंडर्ड की मार्कशीट शेयर करूंगा, सिक्सटी परसेंट थे, साठ परसेंट लाया था सेवेंथ स्टैंडर्ड में। सोच लिया था कि कुछ नहीं हो सकता, सीए जैसा कोर्स में कहां से एनरोल कर लेंगे। साठ परसेंट सेवेंथ स्टैंडर्ड। यहां के बाद से मेहनत शुरू करी। एट्थ स्टैंडर्ड सत्तर percent, ninth standard eighty percent, tenth standard, tenth standard में मेरे पास वो आ गया था, क्या नाम है, ग्रेडिंग सिस्टम शुरू हो गया था, जो जो तुम्हारा grading system A two grade. Eleventh standard अपने स्कूल में सेकंड पोजीशन पर था। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड कॉमर्स में टॉप किया था अपने स्कूल में। समझ में आया? हिंदू कॉलेज, कोई ब्रैगिंग नहीं कर रहा तुम लोगों के आगे, सिर्फ शेयर कर रहा हूं। तुम कहते हो स्टोरी शेयर करो, स्टोरी शेयर कर रहा हूं। हिंदू कॉलेज मैथ्स में hundred out of hundred, maths accounts में हिला कर दिखा दो तुम मेरे को। इतने इतने स्ट्रॉन्ग लॉजिक बिल्ड करे हैं ना, दिन रात बैठकर इतनी मेहनत करी है, और ये मेहनत करी है सिर्फ और सिर्फ हार्डवर्क था। सीए इंटर में रात को पढ़ता था मैं, सीए फाइनल्स में जाकर, शायद पहले भी बताया होगा, फाइनल में जाकर सुबह की पढ़ाई अपने हाथ से, अपने हाथ से पचास पचास क्वेश्चन सॉल्व करे हैं मैंने अपने हाथ से, अपने रजिस्टर्स में दस दस रजिस्टर्स भरे हैं मैथ्स और स्टैट्स की प्रिपरेशन के लिए। मैथ्स, स्टैट्स, अकाउंट्स, प्रैक्टिकल। हाँ, थ्योरी मेरा वीक था, मैं तुम्हें पहले ही बोल चुका हूं भाई, तुम्हारे सर को थ्योरी नहीं आती। तुम मेरे से कहते हो सर लॉ पढ़ा दो, मैं कह रहा हूं मैं खुद मार्जिन पे लॉ में पास हुआ हूं, तुम्हें क्या पढ़ाऊंगा मैं लॉ, मुझे नहीं आती, मैं एक्सेप्ट करता हूं। ऑडिट लॉ मेरा ऐसा था, इन दोनों पे मैं मार्जिन पे पास हुआ हूं अपने सारे लेवल्स पे, बाकी सारे सब्जेक्ट्स में एग्जेम्पशन लेकर आया हूं, क्योंकि जहां मेरे को प्रैक्टिकली कोई बंदा समझा देता था ना ये लॉजिक है विपुल, बस वो लॉजिक पकड़कर हम आगे बिल्ड करते थे। तो प्रैक्टिकली मेरे को मेरे स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स पता थे। तुम लोगों को 90 डे प्लान में मैंने समझाया था कि स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स अपने 90 डे प्लान में देख लो कि स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स और वीक सब्जेक्ट्स कौन से हैं। स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स में 90 प्लस, वीक सब्जेक्ट्स में 100 अटेम्प्ट करके आएंगे तो 50-60 तक तो गिरेंगे ही। लॉ और ऑडिट में 100 अटेम्प्ट कर कर आया था, आज शेयर कर देता हूं कितने मार्क्स आए थे, 40 42। ये लो, ये स्कोर था मेरा, ये स्कोर था मेरा 40 42। थ्योरी नहीं आती थी तो नहीं आती थी, बाकी सब्जेक्ट्स में पूछ लो। सीए इंटर में बता देता हूं, सीए इंटर में टैक्स में कितना सिक्योर किया था, 84। टैक्स में 84 सिक्योर किया था सीए इंटर में। बात समझ में आई? 84 तक पहुंच के दिखाओ तुम सीए इंटर में।
सीए इंटर के लेवल पर बोल रहा हूं, टैक्स में वो भी, जहां बच्चे 60 नहीं टच कर पाते, 60 की एग्जाम्पशन होती है, 84 सिक्योर किया था। सीए फाइनल्स में जाकर 6 सब्जेक्ट में, 5 से 6 सब्जेक्ट थे जिसमें मेरी एग्जाम्पशन थी, एक सब्जेक्ट में शायद 59 थे, 6 सब्जेक्ट्स में एग्जाम्पशन, ये दो सब्जेक्ट्स थे जिन्होंने पीछे ड्रैग किया था। अगर ये दो सब्जेक्ट्स को भी आगे ले जाता, कोई पता नहीं ए I R one भी ले आता सीए फाइनल में। प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में तो तुम हिला के दिखा दो, समझ में आया ना? तो बस यही छोटी सी चीज कह रहा हूं। और ये ऐसा नहीं है मैं कहीं ब्रैग कर रहा हूं तुम्हारे आगे, मेरे को जरूरत नहीं है दोस्त, तुम लोग सारे बच्चे हो मेरे लिए, मतलब तुम लोगों को मैं टीच कर रहा हूं, तुम बच्चों की तरह हो, मतलब कि तुम लोगों को मैं सिखा रहा हूं कि कैसे तुम्हें जीनी है जिंदगी, वो सिखा रहा हूं। तुम लोगों के सामने ब्रैग करने का मेरे को कुछ नहीं मिलेगा। जितना मैंने ब्रैग करना था ना, जब मेरे सीए फाइनल्स का रिजल्ट आया था अपने पीयर्स के सामने, जब उनको बताया था कि I am a rank holder, मैंने किया था ब्रैग, क्यों ना, क्यों ना बोले भाई किया था, मेहनत करी है, रैंक लेकर आए हैं तो क्यों ना करें ब्रैग, बिल्कुल मेहनत करी है, दिन रात बैठे थे। आज बताते हैं किसी को, जब बोलते हैं तो introduce yourself CA Vipul Dhall, क्यों ना बोले सीए, बहुत मेहनत करी है। डॉक्टर्स नहीं बोलते क्या डॉक्टर, डॉक्टर नहीं बोलते क्या डॉक्टर हैं, तो हम क्यों ना बोले भाई सीए विपुल ढल, बहुत मेहनत करी है, बहुत रातें ऐसी थी जब सोए नहीं, बिल्कुल ब्रैग करते हैं। पर तुम लोगों के आगे ब्रैग करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम मुझसे ही सीख रहे हो, तुम लोगों के आगे मुझे ब्रैग करने की जरूरत नहीं है। बात समझ में आया? तुम लोगों को हार्डवर्क सिखा रहा हूं कि ये हार्डवर्क था, ये कोई लक नहीं था, ये कोई लक नहीं था। यहां से जब तुम्हें बताया ना कि सेवेंथ में 60%, ये कोई लक नहीं था, और ट्वेल्थ में, ट्वेल्थ में कॉमर्स स्ट्रीम में टॉप करना, ये कोई लक नहीं था दोस्त। यहां पर ये सिर्फ और सिर्फ हार्डवर्क था जर्नी में, कोई स्मार्ट वर्क नहीं था, सिर्फ हार्डवर्क था। Only and only hard work, sheer hard work, practicing yourself. जो चीजें नहीं समझ में आती थी खुद ढूंढता था, प्रैक्टिस करता था, सिर्फ हार्डवर्क था, सिर्फ हार्डवर्क। और हाँ, ये बात याद रखना, अगर तुम हार्डवर्क कर रहे हो ना, तो मेरी मदर मेरे को हमेशा यही बोलती हैं कि then God will help you, first you have to help yourself. तुम बोलो मैं मेहनत नहीं करता, मैं लकी हो जाऊं, I would say कभी नहीं लकी होंगे ऐसे कि बिना मेहनत करे रैंक ले आओगे। You help yourself and then God will help you and then he will help you. उन्होंने जब मेरा कमिटमेंट देखा ना यहां पर कि भाई 19 सितंबर से उठकर भी मेरे को ऐसा लगता है 1 नवंबर को तू पेपर देने जा सकता है उस हेल्थ के साथ जिस हेल्थ से तू अभी अभी उठा है, तो I think जहां पर मैंने जब ये डिसीजन लिया था ना, then God started helping me. वो सपोर्ट करने लग गए थे मेरे को कहीं ना कहीं। जो मेरे लॉन्ग आवर्स चले गए थे उन्होंने थोड़ी स्पीड बना दी थी फिर मेरे पढ़ने की, थोड़ी स्पीड बन गई थी पढ़ने की, कि जल्दी जल्दी पढ़ रहा था और याद हो रहा था। पता नहीं कैसे हुआ ये, I don't know कैसे हुआ, I seriously don't know. Rank कैसे आ गया, I have no idea. मैं सिर्फ और सिर्फ ये एम कर रहा था कि साहब मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में सर, मैं यही प्रे करता था मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट निकलवा देना, मेरा गोल था, लाइफ का गोल था। रैंक कैसे आ गया His grace, seriously his grace. I don't know rank कैसे आ गया। पहले एम कर कर चल रहा था ए I R one के लिए, पर जब ये सब हो गया then it was just about clearing it in first attempt, बस। तो ये मेरी तरफ से, मेरी तरफ से छोटी सी आप लोगों के लिए स्टोरी थी, मैंने आपको बता दिया। हमारी फेयरवेल का पार्ट हो गया, बाकी अपना हार्डवर्क पूरा रखो। There is no substitute for hard work. Hard working person कभी फेल नहीं होते अपनी लाइफ में, ये बात याद रखना। टाइम लग सकता है, टाइम लग सकता है, ये मना नहीं कर रहा कि टाइम नहीं लगेगा। हार्डवर्क करोगे तो अर्ली सक्सेस मिल जाएगा, ये नहीं बोला मैंने, ये बिल्कुल नहीं बोला मैंने। टाइम लग सकता है हार्डवर्क करने के बाद, टाइम जरूर लग सकता है साहब, क्या पता, क्या पता दो अटेम्प्ट लग जाएं, सक्सेस मिलेगी ये श्योर हूं। हार्डवर्क करोगे सक्सेस मिलेगी ये श्योर हूं, अगर शिद्दत से हार्डवर्क करते रहोगे। हाँ, टाइम कितना लगेगा ये कोई नहीं बता सकता, ये तो तुम्हारी अपनी स्टोरी डिफाइन होगी लाइफ में। जब आगे जाकर अपनी स्टोरी किसी को बता रहे होगे तो वो तुम अपना टाइम खुद बताओगे कि ये हमारा टाइम लगा, टाइम कितना लगे, पर हार्डवर्क करते रहोगे शिद्दत से अपने पास तो सक्सेस जरूर मिलेगी। ये बात तो, ये बस हमारी क्लोजिंग स्टेटमेंट है आज के लिए, इस बैच के लिए। ये बैच का फेयरवेल हम यहीं पर, काफ़ी लंबा हो गया आप लोगों के लिए भी, चार घंटे होने वाले हैं ऑलमोस्ट आज की क्लास को हमारे पास। तो टाइम लग सकता है, सक्सेस ज़रूर मिलेगी, is my closing statement for today. Thank you so much, I really appreciate कि आप लोग रोज़ सुबह जितने लोग लाइव आते थे, एक आपने अपनी रूटीन बनाई, I was very happy with it कि आप लोगों ने अपनी रूटीन बनाई रोज़ सुबह आठ बजे आने की। जैसे जैसा मैंने आपको बोला आपने वैसा वैसा किया, I really appreciate it. और, और आप लोगों में बहुत कैलिबर है। Don't let anybody tell you that you don't have a good brain, okay? Tell them that I have the same brain that you have. The difference is that I have not worked hard right now. The only difference is that I have not worked hard right now. The day I will start working hard, you see the success. Then you will see the success. Ranker ना बन गया ना, उनको बोल देना रैंकर ना बन गया ना तो बताना। आज कैलिबर, ये मत बोलो कैलिबर नहीं है, बस ये बोलो कि हार्डवर्क नहीं करते तुम लोग। जिस दिन हार्डवर्क करना शुरू कर दिया ना, रैंकर क्या तुम ए I R one भी टच कर जाओगे ना तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। आई सी ए आई के प्रेसिडेंट का कॉल आता है ए I R one को, समझ में आया? प्रेसिडेंट साहब कॉल करते हैं, फाइनलिस्ट जो रैंकर्स होते हैं वन टू और थ्री को बोला जाता है कि कॉल आता है, भाई हमें तो आया नहीं, बट हमने भी सुना है कि A I R one two three को प्रेसिडेंट साहब खुद कॉल कर कर बताते हैं कि आपका A I R one two three आया है। तो बस don't let anybody tell you that you don't have the calibre, you all have the same brains. The only difference is your hard work and your, कहते हैं ना, कितनी सच्चाई से काम कर रहे हो अपने पास, the truth with which you are working, कितना कमिटमेंट है तुम्हारे पास, उस चीज की कमी है बस तुम में। कोई बच्चा हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट पे काम करता है तो कोई बच्चा कहता है कि सर एटी परसेंट सिलेबस कर जाऊं तो चलेगा, तो चलेगा। अब मैं उसको क्या बोलूं, क्या उसको ये, ये सक्सेस की राह ना दिखाऊं कि हंड्रेड परसेंट काम कर बेटा, तेरी सक्सेस जो है वो रैंकर है तू।
तू रैंकर है, तू 80% पे काम क्यों करता है, तू क्यों पीछे रह रहा है सब लोगों से? बात समझ में आई? तुम लोग सब रैंकर्स हो, लेकिन पॉइंट क्या है ना, बस वो अभी तुम लोगों को थोड़ा सा वो करने की बात है, थोड़ा सा खंगालने की ज़रूरत है तुम लोगों को, तब तुम्हें समझ में आएगा कि कितना कैलिबर बढ़ा हुआ है। बस हार्डवर्क की ज़रूरत है। यहाँ हार्डवर्क अपनी ज़िंदगी में जोड़ लोगे तो कैलिबर तुम सब लोग बराबर लेकर आए हो, दिमाग सब लोगों के पास बराबर है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है मुझे थ्योरी नहीं समझ में आती थी, मुझे पता था मैं थ्योरी में हार्डवर्क नहीं करता, मुझे पता था मैं थ्योरी में हार्डवर्क नहीं करता, मैं प्रैक्टिकल को ज़्यादा टाइम देता था, ये बात मेरे को इंटरनली पता है। यहाँ पर हार्डवर्क किया होता तो थ्योरी में भी मैं उसी टाइप के झंडे गाड़ता, एग्जाम्पशन लेकर आता, हार्डवर्क नहीं किया था, फ़र्क यही था। बात समझ में आ गई? चलिए जी, all the very best for your exams, अच्छे से पेपर करो, आकर बताओ। बाकी हमारा जो वो हमने आपको पहले ही प्रॉमिस करा है 90 plus in accounts, 90 plus in accounts जिस भी बच्चे का है उससे हम पर्सनली आपको मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे। आप लोगों को गोल इसलिए हाई दिया है, ऐसा नहीं है सर कि ऐसा है कि आप सिर्फ 90 वालों से मिलोगे, ऐसा कुछ नहीं है। मिलने को सबसे मिल सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। गोल इतना हाई इसलिए दे रहा हूं ताकि तुम लोग हाई एम करना सीखो। जब तक एम हाई नहीं होगा ना, जिंदगी में रिजल्ट्स भी हाई नहीं मिलेंगे। बात समझ में आ गई? जब एम हाई होगा ना, यहां पर एम था ए I R one का साहब, एम था ए I R one का, प्रेसिडेंट साहब से कॉल चाहिए था मुझे कि मेरे को कॉल कर कर बोले कि तुम A I R one, congratulation A I R one आया है आपका। एम था A I R one, A I R forty three आया, वेरी हैप्पी। क्या ये इससे किसी भी तरीके से लेस है? I would say no. एक भी परसेंट से मैं नहीं बोलूंगा कि ये एक भी परसेंट से I am less than A I R one, जो भी मेरे बैच में आए थे ए I R one. फर्क क्या होता है ए I R में बताऊं कितने का, एक या दो मार्क्स का। जब मैं अपने रैंक वाले सेरेमनी पे मिला था ना, ऑल इंडिया रैंकर से सारे पचास लोग हम बैठे हुए थे, तो सेरेमनी होती है रैंकर्स की, फाइनलिस्ट जो बनते हैं, सीए बनते हैं, यहाँ पर पोडियम, यहाँ पर मेन पोडियम स्टेज होता है। कभी देखूंगा अगर मेरे को अपनी वो सीडी मिल गई तो अपलोड करूंगा। यहाँ पर पूरा ऑडिटोरियम बुकड होता है, यहाँ पर बाकी सारे सीए जितने होते हैं बैठे होते हैं, और यहाँ पर बीच में नीचे लगता है रैंकर्स के लिए एक अलग से, वो सारे रैंकर्स से मिला था मैं। हमारे बैच में न्यू और ओल्ड कोर्स के दो रैंकर्स निकले थे, तो हमारे बैच में हंड्रेड रैंकर्स थे, हंड्रेड रैंकर्स थे। क्या उन हंड्रेड में से फर्क कितना था? एक या दो मार्क्स का सारे रैंकर्स में। मेरे से पहले वाली रैंक जो थी वो एक मार्क्स ऊपर था मुझसे, एक मार्क्स ऊपर था बस मुझसे, और ज्यादा मार्क्स ऊपर नहीं था। बात समझ में आई? एक मार्क्स ऊपर था तो एक रैंक उसकी 42 थी, और मेरा ही दोस्त था, ये भी बता देता हूं, मेरा ही दोस्त था जिसकी 42 रैंक थी, आज भी जानता हूं उसको।
बाकी सारे रैंकर्स से मिला मैं अपने पास वहाँ पे जाके, कोई फ़र्क नहीं होता, सारे नॉर्मल बच्चे थे। मैंने वहाँ पर जाकर सबसे बात करी, देखना चाहता था कि क्या यार ये कुछ अलग बच्चे होते हैं क्या जिनकी रैंक आ जाती है, क्योंकि मैं तो अलग नहीं था, मैं तो बिल्कुल मस्तीखोर था, मेरे को तो पसंद था, मैं तो काम करता था फिर मस्ती भी करता था। तो मैं देखना चाहता था कि रैंकर्स अलग होते हैं क्या, कि ये पढ़ते ही रहते हैं क्या पूरा दिन, ऐसे बच्चे होते हैं क्या जो बिल्कुल ऐसे मोटा सा चश्मा लगाकर बैठे होंगे और ऐसे बिल्कुल किताबों में घुसे होते हैं, ऐसा कुछ नहीं था। सारे रैंकर्स सेम थे, सब रैंकर्स को देख लेना, सारे रैंकर्स सेम थे, सबका दिमाग, सबका लेवल, सबकी बात करने का तरीका सब सेम था, कुछ अलग नहीं था। ए I R one क्या मुझसे ज़्यादा कैलिबर रखता था? बिल्कुल भी नहीं। ए I R one और मुझ में फ़र्क क्या था? सिर्फ और सिर्फ कि साहब उसके चार मार्क्स ज़्यादा आए थे, मेरे चार मार्क्स कम आए थे। क्या उसकी स्ट्रैटेजी कहीं किसी एक सब्जेक्ट में, शायद लॉ लॉ और ऑडिट में शायद उसकी स्ट्रैटेजी मुझसे ज़्यादा बेटर रही थी, मेरी स्ट्रैटेजी शायद लॉ ऑडिट में उतनी स्ट्रांग नहीं रही थी, तो मैं लॉ ऑडिट में थोड़ा पीछे हो गया, लेकिन बाकी मेरे सब्जेक्ट्स ने मुझे आगे तक खींच दिया। खुद सोच कर देखो ना, अगर रैंक आई है लॉ ऑडिट में तुमको बता दिया आपने नंबर, तो बाकी सारे सब्जेक्ट्स में अच्छे ही नंबर सिक्योर करे होंगे मैंने कि तभी रैंकर रैंक आई है वहां पर जाकर। तो सारे बच्चे सेम होते हैं, सबका कैलिबर सेम होता है, फर्क एक दो नंबर का होता है। रैंकर्स तुम्हारे बीच में से ही निकलेंगे, समझ में आया? फर्स्ट अटेम्प्टर्स भी तुम्हारे बीच में से ही निकलेंगे, और फर्क पता है क्या होगा, कैलिबर सबका सेम होता है, हार्डवर्क नहीं करोगे तुम लोग, जो हार्डवर्क नहीं करेगा ना, बस वही फर्क होता है। और हार्डवर्क करने के बाद भी ये मत सोचना कि सर हो ही जाएगा, किसी किसी को सक्सेस में थोड़ा टाइम लगता है मिलने में, किसी को थोड़ी जल्दी मिल जाती है। हार्डवर्क करने वाले को मिलेगी ज़रूर। अगर तुम हार्डवर्क कर रहे हो, या तो रैंक आएगी, या फर्स्ट अटेम्प्ट आएगा, या फिर फेलियर आएगा, लेकिन फेलियर के बाद सक्सेस पक्का आएगी। और एक बात याद रख लेना अपने पास, जो बच्चा यहां से हार्डवर्क करके ये पाथ के थ्रू निकलेगा ना, फेलियर और सक्सेस तब देखेगा, I can tell you, I can tell you, वो जो बच्चा है ना, ज़्यादा नहीं कोट करता बट इन लॉन्ग लाइफ की बात करता हूं, ये दोनों को पीछे छोड़ेगा, ये दोनों को पीछे छोड़ेगा, क्योंकि जिसने यहां पर फेलियर को टेस्ट किया है ना, वो जानता है लाइफ में साहब फेलियर से गिर कर दोबारा उठने का मतलब क्या होता है, फेलियर से गिर कर दोबारा उठने का मतलब क्या होता है। समझ में आया? जितने बच्चों ने यहां नहीं देखा, हमने भी नहीं देखा था साहब, लेकिन हमने अपनी लाइफ में और बाहर जहां काम कर रहे थे वहां पर कहीं ना कहीं फेलियर देखा है थोड़ा बहुत, लेकिन हम भी ये नहीं कहते कि कोई ऐसा मैसिव फेलियर, लेकिन ये जो फेलियर है ना, ये मैंने अपने दोस्तों के साथ एक्सपीरियंस किया था जो बेचारे रह गए थे, और उनको देखकर ना एक्चुअली में मेरे को motivation मिलता था कि नहीं यार काम कर, काम कर, क्योंकि ये वाला जो फेलियर है ना, ये वाला फेलियर, इस फेलियर के साथ ना डील करने के लिए एक अलग सेट ऑफ पीपल लगते हैं, इसके अंदर अलग सेट ऑफ माइंडसेट लगता है। लेकिन ये जो फेलियर के बाद सक्सेस लेकर आता है ना लाइफ में, घबराना मत, इस सक्सेस के बाद जो, मतलब इस फेलियर के बाद जो सक्सेस मिलती है ना, उसका कोई मुकाबला नहीं है, उसका कोई मुकाबला नहीं है, क्योंकि वो उन्होंने पहले से ही देख रखा है साहब कि ज़िंदगी में गिरेंगे भी और उठेंगे भी, ज़िंदगी में गिरेंगे भी और उठेंगे भी, लेकिन फिर भी हमने आगे बढ़ते रहना है। समझ में आया?
इन बच्चों ने पहले से ही, तो कोई बच्चा अगर हमारे साथ बैठा हो, सर फाउंडेशन फर्स्ट अटेम्प्ट दिया था क्लियर नहीं हुआ, कोई बात नहीं, फेलियर टेस्ट कर लिया ना, अब सक्सेस का और मज़ा आएगा। कहते हैं ना पहले कड़वी चीज़ खा लो, ये कड़वी चीज़ करेला खा लिया पहले तुमने, करेला खा लिया पहले तुमने, अब उसके बाद जब स्वीट्स खाने जाओगे तो स्वीट्स का अलग ही मज़ा आएगा। पहले यहाँ पर मिर्ची लग रही थी, कड़वापन लग रहा था बहुत ज़्यादा, अब यहाँ पर स्वीट्स का अलग ही मज़ा आएगा। बात समझ में आ गई? तो फेलियर से भी घबराना मत, फेलियर भी आ सकता है हार्डवर्क के बाद। आ जाए तो एक्सेप्ट करो, एक्सेप्ट करके रीप्लान करो, दोबारा उठना कैसे है, दोबारा से मोटिवेट होकर अपने गोल को देखो और फिर से सक्सेस के लिए प्लानिंग करो। समझ में आया? चलो एक अच्छा और पॉइंट एक निकल कर आया है, एक अच्छा पॉइंट और निकल कर आया है। लास्ट एक, एक पॉइंट और ले, और ले लेते हैं ओवर कॉन्फिडेंस को लेकर। देखो एक बात बहुत तुम्हें ना अपनी फैमिली में देखी हुई है ये वाली चीज, इसलिए बता रहा हूं। CA foundation first attempt, CA inter both groups first attempt, both groups एक ही बारी में first attempt, and CA final 4 attempts. सामने देखा है, नाम नहीं ले सकता पर्सन का, क्यों? Reason, first attempt, first attempt और फोर्थ अटेम्प्ट। पहला अटेम्प्ट, पहला अटेम्प्ट, 4 अटेम्प्ट लग गए, सीए बने, हार्डवर्क चल रहा था, हार्डवर्क चल रहा था, हार्डवर्क नहीं रुका था कहीं पर भी, सीए जरूर बने। क्या दिक्कत थी यहां पर? इसके बाद ना ओवर कॉन्फिडेंस आ गया, सीए को हल्के में आंकने लग गए थे कि यार देख फाउंडेशन तो हो ही गया ना, इंटर भी निकाल लिया, बढ़िया जगह आर्टिकलशिप भी कर रहे हैं बिग फोर में, कितना बढ़िया एक्सपोजर मिल रहा है, फाइनल कौन सी खेत की मूली है, फाइनल भी निकाल लेंगे। ओवर कॉन्फिडेंस, लास्ट मोमेंट तक पढ़ाई नहीं करी, आखिरी मोमेंट पर जाकर आखिरी के 6 महीनों में किताबें उठाई, कोई प्लानिंग नहीं थी 6 महीनों से पहले, 2.5 साल बर्बाद कर दिया आर्टिकलशिप के, 2.5 साल बर्बाद कर दिए, नॉर्मल क्लासेस देखी, आधी क्लासेस में गए, आधी में नहीं गए, छोड़ दिया। आखिरी 6 महीने में उठाई कॉन्फिडेंस के साथ, कॉन्फिडेंस पूरा था, अरे ऐसे कैसे, हम कैसे रह जाएंगे, कॉन्फिडेंस तो पूरा था, कॉन्फिडेंस दिया, पहला अटेम्प्ट फेल, बहुत रोए, बहुत रोए, बहुत रोए, अपने सामने का सीन। दूसरा अटेम्प्ट अगेन फेल, पूरी प्रिपरेशन कर कर गए थे, तीसरा अटेम्प्ट फिर फेल। अब तो साहब यहां पर आर्टिकलशिप खत्म हो चुकी थी, अब तो घर पर बैठे थे, घर पर बैठकर पूरे साल प्रिपरेशन करी थी, 6 महीने, अब तो 3 बार कोर्स रिवाइज कर चुके हैं, अभी भी फेल। फोर्थ अटेम्प्ट तक बात समझ में आ चुकी थी, ओवर कॉन्फिडेंस था। Fourth attempt, both group cleared, success, CA.
सिर्फ और सिर्फ फर्क कहाँ था? ओवर कॉन्फिडेंस। तीन अटेम्प्ट लगे ओवर कॉन्फिडेंस को टूटने में। जब तीन अटेम्प्ट रो कर देख लिया ना कि रोने से कुछ नहीं होगा साहब, फेलियर तो आ गया। तीन अटेम्प्ट लगे ओवर कॉन्फिडेंस टूटने में, लेकिन चौथे अटेम्प्ट में जाकर सक्सेस मिली। जब फाइनली समझ में आया कि सीए उस खेत की मूली का नाम नहीं है जो हर कोई बन गया, वो हलवा नहीं है जो हर कोई खा लेगा, वो दो नाम नहीं है जो हर कोई अपने नाम के आगे जोड़ लेगा, हर कोई नहीं जोड़ सकता। यहां पर हमारे बैच के बच्चे CA Vimla, CA Yash, CA Vaishnavi, CA Aksha, CA Kunal, CA Sarvagya, CA Afzal, जो भी बैठे हैं हमारे पास यहाँ पर, सबको सीए आगे लगाने से पहले बहुत हार्डवर्क करना पड़ेगा। सीए उसी के बाद मिलता है। वो दो शब्द, वो दो शब्द लेने के लिए ना जिंदगी के पांच साल लगते हैं। वो जो फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करते हैं वो सिर्फ दो शब्द होते हैं, सिर्फ दो शब्द। तुम्हें लगता होगा सर ये दो शब्द कौन सी बड़ी चीज है, कर लेंगे, कर लेंगे, कौन सी बड़ी चीज है। एक बार जरा इस एटीट्यूड के साथ एक अटेम्प्ट दे के दिखा दो, कर लेंगे, कर लेंगे। फाउंडेशन ही क्लियर नहीं कर पाओगे, चैलेंज करता हूं, इस एटीट्यूड के साथ जाना जरा, फाउंडेशन का पेपर ही क्लियर नहीं कर पाओगे, कर लेंगे। ऐसा क्या है सीए में, कर लेंगे। फाउंडेशन ही क्लियर करके दिखा देना मेरे को तुम। सीए की कोर्स में एंट्री तो बाद में लोगे, फाउंडेशन ही क्लियर नहीं कर पाओगे। यहां पर यह कोर्स मांगता है कमिटमेंट। कुछ कोर्सेज हैं साहब, कुछ कोर्सेज हैं हमारी, हमारी कंट्री के अंदर। आईएएस एक ऐसा कोर्स है जिसको मैं बोलता हूं जिसमें कमिटमेंट लगती है साहब। सीए और आईएएस में कमिटमेंट लगती है, पर्सनल लाइफ छोड़नी पड़ती है बच्चों को, पर्सनल लाइफ छोड़नी पड़ती है, तब जाकर बनते हैं सीए और आईएएस। समझ में आया? ये वो कोर्सेज नहीं है कि सर एडमिशन हो गया, एंट्री ले ली, एंट्री ले ली तो सर बन ही जाएंगे। अब जर्नी तो यहां से शुरू होती है, यहां से जर्नी शुरू होती है। ये यहां पे तो पैंतीस परसेंट बच्चों का सक्सेस रेट है, यहां जाकर बनता है दस परसेंट और यहां जाकर बनता है चार परसेंट। एंट्री ले लेते हैं, ये कम पता है क्यों होता जाता है? ओवर कॉन्फिडेंस में मारे जाते हैं, या आधे से ज़्यादा छोड़ के चले जाते हैं, या आधे से ज़्यादा बस सीए ही तो है, दो अटेम्प्ट क्लियर कर तो आए, सीए ही तो है। इस, इस माइंडसेट के साथ तो कभी सीए नहीं बन पाओगे। समझ में आया? अपने पास फोकस्ड रहना पूरी जर्नी में। मैं तुम्हारे साथ उस टाइम पर हूं चाहे ना हूं, I can not be sure about the future, I can not be sure about the future of what would happen tomorrow, nobody can be certain of anything. मैं हूं चाहे ना हूं वहां पे तुम्हारे साथ, इन चीज़ों को प्लीज़ जो मैंने आज तुम्हें सिखाई हैं इनको याद रखना।
ओवर कॉन्फिडेंस अपनी ज़िंदगी में मत कभी लाने देना, एटलीस्ट एटलीस्ट जब तक तुम सीए में हो। हाँ, सीए बनने के बाद अगर तुम्हें लगता है कि तुम बहुत स्मार्ट हो, अपने पीयर्स से ज़्यादा हो, तो ठीक है, फिर तुम्हें अगर शो ऑफ करने में मज़ा आता है तो कर लेना। लेकिन इस जर्नी के दौरान प्लीज़, यहाँ पर तुम सब स्टूडेंट्स हो, समझ में आया? तुम में से अभी कोई भी सीए नहीं बना। कोई बच्चा बोलता है ना कि सर मैं CA foundation क्लियर कर दिया, तो तुम में से अभी कोई भी सीए नहीं बना, समझ में आया? तुम जितने भी सीए से बात कर रहे हो अभी तुम में से कोई भी सीए नहीं है, तुम सबने अभी सीए बनना है। जिस दिन सीए बन जाओगे उस दिन आकर बात करना कि हाँ सर सीए क्लियर कर लिया, आज हैं हम चार्टर्ड अकाउंटेंट, ये मेंबरशिप नंबर है हमारा, छः डिजिट्स अपनी मेरे को दे देना कि सर ये रहा हमारा मेंबरशिप नंबर, जाकर आईसीआई में चेक करवा लेना, हमारे नाम पर रजिस्टर्ड है। आईसीआई का जिस दिन मेंबरशिप नंबर आता है ना, बड़ी खुशी मिलती है। पाँच साल की मेहनत, पाँच साल की मेहनत इन छः नंबरों में होती है। ये छः नंबर होते हैं, सिक्स नंबर्स होते हैं मेंबरशिप के, जिनके आगे लिख दिया जाता है, कार्ड आता है आईसीआई की तरफ से, एक कार्ड आता है, उस पर लिखा होता है तुम्हारा नाम, मेरा नाम लिखा हुआ है उस पूरे इज्जत के साथ CA Vipul Dhall, नीचे मेंबरशिप नंबर लिखा हुआ है साथ में कि ये सर आपका मेंबरशिप नंबर है। आप जहां पर भी जाएं सीए इंस्टीट्यूट में अपना मेंबरशिप नंबर कोट कर दीजिएगा, आप हमारे मेंबर हैं फॉर लाइफ लॉन्ग। पूरी इज्जत के साथ कॉल करा जाता है, समझ में आया? कोई भी इवेंट होता है पूरी इज्जत के साथ कॉल किया जाता है। तुम सोचते होगे CA students को इज्जत क्यों नहीं मिलती, क्योंकि तुम अभी तक सीए नहीं हो, समझ में आया? इज्जत मिलेगी, सीए बनो, मेहनत करो, हार्डवर्क करो, सबके लिए है ये जर्नी। हार्ड वर्कर्स कभी फेल नहीं होते, टाइम लग जाएगा, फेल नहीं होगे, ओवर कॉन्फिडेंस मत लाने देना, समझ में आया? चलो जी, बहुत ही बढ़िया। अपने पास अब इसी नोट के साथ अब अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करो। कल तुम्हारे को छुट्टी है, प्लीज़ टाइम वेस्ट करना बंद कर दो। कल छुट्टी है, कल से ही तुम अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दो। एक दिन तुमको एक्स्ट्रा दे दिया है, इसको वेस्ट मत करना, कल से ही प्रिपरेशन स्टार्ट करो, मेहनत करनी शुरू कर दो। आएगी चार नवंबर को तुम्हारे लिए दिवाली, सबके लिए दिवाली है। सीए फाइनल वाले भी बैठे हैं, सीए फाइनल वालों के लिए भी दिवाली आएगी, उनके भी पेपर हैं दिसंबर में। सीए फाइनल वाले नहीं दिखेंगे तुम्हें दिवाली मनाते हुए इस साल, अगले साल जश्न मनाएंगे। तुम्हारी गली में होगा ना कोई सीए फाइनल वाला जो मेहनत कर रहा होगा तुम्हारी सोसाइटी में, नहीं दिखेगा तुम्हें इस बार नीचे। नवंबर अटेम्प्ट वाले दिवाली नहीं मनाते उस अटेम्प्ट में जिस अटेम्प्ट में सीए फाइनल आता है। अगले अटेम्प्ट में देख लेना, अगर वो सीए बन गया ना, अगले अटेम्प्ट में देख लेना अगर सीए बन गया ना, तो उसके घर पे ना जो तुम वो लाइटें लगाते हो, रौनक देख लेना अगले अटेम्प्ट में उसके घर पे लाइटें लगी होंगी, पूरा घर सजा होगा जिस दिन वो सीए बना होगा। और पेरेंट्स बाहर खड़े होंगे, वेट कर रहे होंगे लोगों का कि कोई आकर कॉन्ग्रेचुलेट करे। सबसे बड़ी फीलिंग होती है, याद रखना।
आज भी, आज भी जब मेरे पेरेंट्स से आकर लोग मिलते हैं तो मेरी जो एल्डर सिस्टर है, मेरी जो एल्डर सिस्टर है वो भी सीए है, मैं भी सीए हूँ। आज भी आकर यही बात होती है कि लोग पेरेंट्स को यही बोलते हैं कि यू आर लकी इनफ कि दोनों बच्चे सीए बन गए। समझ में आया? तो जब ये पेरेंट्स को कॉम्प्लीमेंट मिलता है ना, बस वो एक मोमेंट होता है जब लाइफ में लगता है कि यार चलो पाँच साल मेहनत करी, पाँच साल मेहनत करी, लेकिन आज अच्छा लगता है मम्मी पापा को जब वो किसी से ये चीज़ सुनते हैं। बात समझ में आ गई? तो अपने पास उस लेवल ऑफ कमिटमेंट से काम करना कि यार अब ये चीज़ ना सिर्फ अपने लिए नहीं रह गई, अब अपनी फैमिली के लिए रह गई है, अपने गोल्स के लिए रह गई है। ये जो दोस्तों के साथ टाइम बर्बाद करना है इसको ख़त्म कर दो। यही दोस्त तुम्हें पाँच साल के बाद भी मिल जाएंगे। पाँच साल के बाद मैंने अपने दोस्तों को कॉल किया था, सीरियसली बता रहा हूँ, स्कूल के दोस्त थे, नहीं करता था उनसे बात जब तक सीए फाइनल कर रहा था। सीए फाइनल में उनका कॉल आता था, मैं पिक नहीं करता था क्योंकि मेरे को पता था आधा घंटा मेरे से बात करेंगे, मेरे पास टाइम नहीं था, मैंने नहीं कॉल्स पिक करे। जब आखिरी पेपर हो गया सत्रह नवंबर को, उनको कॉल कर लिया था शाम को आके कि यार देख मेरा पेपर था, और उन्होंने यही बोला कि कोई बात नहीं विपुल, हमें पता है तू कर रहा था। और आज जब हमारी बात होती है, दो दो घंटे फ़ोन पे बात करते हैं, nobody is there to monitor us. वो भी सक्सेसफुल हैं, मैं भी सक्सेसफुल हूँ, क्या दिक्कत है आज? वो भी अपनी लाइफ में कहीं पर बड़ी कंपनी में बैठे हैं, हम भी अपने करियर में आगे निकल चुके हैं। तो ये सारे दोस्त यार, दोस्ती यारी, ये सब वापस आ जाती है। ये ऐसा नहीं है कि दोस्ती यारी वापस नहीं आएगी, सब वापस आ जाएगी। अभी प्रिपरेशन पर, अभी स्टडीज़ पर फोकस करो। समझ में आया? ये तुम्हारा गोल है इस टाइम। चलिए जी, बिल्कुल। बाकी अब तुम्हारे लिए है भाई, अब तुम्हारी अपनी जर्नी है, तुम्हारी अपनी जर्नी है। एक शब्द जो मेरे को मोटिवेट करता है वो है सक्सेस। तुमने सुना होगा दो ही मोटिवेटर्स हैं इस पूरी दुनिया में, फियर ऑफ फेलियर राज, या तो तुम्हें ये मोटिवेट करता है या फिर प्लेजर ऑफ सक्सेस। तुम्हारे लिए क्या काम करता है निकाल लेना, मेरे लिए ये काम करता है फियर, ओ सॉरी, मेरे लिए ये काम करता है नीचे प्लेजर ऑफ सक्सेस। ये है मेरा मोटिवेटर, क्योंकि मैंने सक्सेस को टेस्ट करके देखा है। तुमने अभी तक टेस्ट नहीं करी सक्सेस, तुम्हें नहीं पता सक्सेस का टेस्ट कितनी, कितना अच्छा टेस्ट होता है सक्सेस का, तुम्हें अभी नहीं पता। तो तुम्हारे लिए शायद अभी ये फियर ऑफ फेलियर मोटिवेटर हो सकता है, पर मेरे लिए ये मोटिवेटर है द प्लेजर ऑफ सक्सेस। ये जो सक्सेस का प्लेजर है ना, जो रिकग्निशन मिलता है, जो आपको मॉनेटरी बेनिफिट्स मिलते हैं, जो आपको रेप्यूटेशन मिलता है, never ever can it ever be substituted by anything else. समझ में आया?
अब इधर फोकस करो, अगला Personal Mentoring session आप लोगों का टाइम नहीं वेस्ट करना मेरे को बिल्कुल भी। मैं अगला Personal Mentoring session आपका आपके एग्जाम्स के पास रखूंगा। आपको मैंने ट्वेंटी डेज दिए थे, जो बच्चे मेरे साथ पढ़ रहे थे उन लोगों को मैंने फर्स्ट रिवीजन के लिए ट्वेंटी डेज दिए थे। नवंबर फर्स्ट से लेकर मैंने कहा था ट्वेंटियथ नवंबर तक तुमने अपने चारों सब्जेक्ट की फर्स्ट रिवीजन खत्म कर लेनी है। तो Personal Mentoring session या तो इक्कीस को होगा या बाईस को होगा, इन दोनों डेट्स में से किसी एक दिन रखूंगा। सिर्फ और सिर्फ आपके उस टाइम पर मेंटल माइंडसेट, जो आपको उस टाइम पर माइंडसेट चल रहा है, मेंटल प्रेशर को देखने के लिए इक्कीस या बाईस को नोटिफाई कर दूंगा आप लोगों को आपके टेलीग्राम पर। आप अभी पहले अपनी रिविजन्स करो, पहले एक जर्नी कर कर आओ, फिर मुझसे अब बात करना। अब आप मुझसे अगला जब मिलेंगे तो आप मुझसे मिलेंगे इक्कीस या बाईस को। All the very best to everyone, to everyone. चलो जी, thank you so much Kunal, Radhe Radhe Vaishnavi. इक्कीस या बाईस को हम आपको टेलीग्राम पर बता देंगे कब अब हम आपका Personal Mentoring session रखेंगे। उस सेशन में आ जाना, उस टाइम पर जो भी फील कर रहे होगे उस, उस सेशन को रखेंगे ऐसा कि हर बच्चे को दो से तीन मिनट का टाइम देंगे ताकि सारे बच्चे जो हैं अपने डाउट्स पूछ सकें, सारे बच्चे अपनी जो क्वेरीज हैं वो पूछ सकें। दो से तीन मिनट का टाइम रखेंगे ताकि मैक्सिमम बच्चों को हम उस टाइम पर कवर कर सकें। चलो जी, हाँ मेल कर देंगे वैष्णवी, एक काम करेंगे। अच्छा जितने बच्चों को ना आ, अच्छा जितने बच्चों को इसका नोटिफिकेशन चाहिए, वैसे तुम लोगों का मेल है जो लास्ट Personal Mentoring session वाले थे ना, जिन्होंने रजिस्टर कर रखा था लास्ट Personal Mentoring session में, उतने लोगों को मैं मेल, उसी मेल पे मेरे पास वो पूरा लिस्ट पड़ा हुआ है जिन्होंने पहले Personal Mentoring अटेंड किया है, मेल कर दूंगा सबको। बाकी जो नए बच्चे इस टाइम पीरियड में देखेंगे, एक फॉर्म है जो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अभी नहीं है, अभी डाल दूंगा, तो बाय द टाइम रिकॉर्डेड वाले इसको देख रहे होंगे तो तुम्हें वो फॉर्म मिल जाएगा। तो अगर तुम टेलीग्राम पर नहीं होगे तो तुम्हें अपनी मेल पर मेल मिलेगा इक्कीस या बाईस को, इक्कीस या बाईस को तुम्हारा Personal Mentoring session होगा। टीम्स पर कर लेंगे, टीम्स पर कर लेंगे यश, ठीक है, डन, ओके यश। टीम या फिर जूम रखेंगे, दोनों में से कोई एक ऑप्शन रखेंगे जिस पर आप इजीली बात कर सकते हो। मोस्ट लाइकली टीम्स ही होगा। बाकी आप लोगों की जो जर्नी है उसके लिए आपको बता देते हैं भाई, सीए इंटर के लिए जो है आप एक बार अपना अटेम्प्ट दे लो। ये वाला आप उन्नीस, उन्नीस दिसंबर तक आसपास आप अपना अटेम्प्ट से फ्री होगे। जनवरी के फर्स्ट वीक से हम लोग अपने पास अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे सीए इंटर की। क्लासेस उस टाइम पर ज्वाइन कर सकते हो आप लोग, उस टाइम पर ये वाली सारी क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट रहेंगी। तो आपको ऐसा नहीं है कि मैं उसी टाइम बोल दूंगा रिजल्ट आने से पहले पैसे दो।
ऐसे नहीं बोलूंगा कि रिजल्ट आने से पहले पैसे दो, रिजल्ट आ जाएगा जब आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा जब आप लोगों का, उसके बाद आपको आगे कंटिन्यू करना होगा, then only you pay the small amount of fees जो हम अपने पास इंटर में चार्ज करेंगे। बात समझ में आया? जनवरी से आप आ सकते हैं, जनवरी में हम बैच लॉन्च करेंगे। जब तक आपका रिजल्ट नहीं रहता बैच पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा। उसके बाद अगर आपको लगता है आपको कंटिन्यू करना है आगे, अपने दोस्तों को भी बता दीजिएगा। रिजल्ट आने के बाद एटलीस्ट अब इससे फायदा क्या होगा, एक बात बताओ फायदा क्या होगा? ये जो पंद्रह दिन है, अगर पंद्रह पंद्रह जनवरी को भी अगर आपका रिजल्ट आता है, खुद सोचकर बताना, पंद्रह जनवरी को भी, तो एटलीस्ट एक जनवरी से पंद्रह जनवरी तक हम दोस्त अपने पास पंद्रह दिन यूटिलाइज कर पाएंगे। बाकी लोग आपसे पंद्रह दिन पीछे हो गए, आप पंद्रह दिन आगे हो गए। समझ में आया? तो ये अपने पास याद रखना। सीए इंटर जो है, सीए इंटर हम अपना मोस्ट लाइकली जनवरी में एक या दो जनवरी से शुरू कर देंगे। पहले से ही प्रिपरेशन करनी, जब तक रिजल्ट नहीं आएगा फ्री ऑफ कॉस्ट रखेंगे उसको, रिजल्ट आने के बाद ही पे करना। जो पास होगा सिर्फ वो पैसे देना, जिसका नहीं हुआ वो अपने पास फाउंडेशन, फिर फाउंडेशन में तो आप हमारे पास फ्री में ही हो, फाउंडेशन तो हमारे पास वही बैच चलेगा। CA foundation के लिए तो आपको पहले ही बोल रखा है, CA foundation के लिए जीरो फीस है, आज भी कल भी। CA foundation के लिए मेरी तरफ से मैंने आपको पहले ही बोला था, that is a small gesture from my side for everyone कि सीए फाइनल के लिए आप लोगों के पास अकाउंट्स की कोई फीस नहीं है एटलीस्ट। तो CA foundation वैसा ही रहेगा। सीए इंटर में जब आप क्लियर कर जाओगे तब आना, तब देखेंगे। जो वीडियोस हैं अभी, वीडियोस जो अभी तक हमने डाली हैं वो यूट्यूब पर ही रहेंगी, याद रखना। वो यूट्यूब से मैं हटाऊंगा नहीं, क्योंकि मेरे को लगता है काफ़ी सारे बच्चे अभी रिवीजन के फॉर्म में या कैसे भी देखेंगे। रिवीजन का कोई बैच नहीं लूंगा मैं दिसंबर वालों के लिए, अभी ही बता रहा हूं, दिसंबर वालों के लिए कोई बैच नहीं है रिवीजन का। अगर मेरे को लगा Personal Mentoring session में आपसे बात कर कर कि काफ़ी बच्चों को ऐसा लग रहा है, तो एट मैक्स मैं वन डे रिवीजन लूंगा, एट मैक्स बता रहा हूं, one day revision, one day marathon लूंगा, जिसके अंदर फुल कोर्स रिवाइज करवाऊंगा। एट मैक्स बोल रहा हूं, ये भी एट मैक्स, जिसमें आप अपने नोट्स अपने सामने रखेंगे जो आपने अपने रजिस्टर्स में मेंटेन करे हैं। रजिस्टर्स में जो नोट्स बनाए हैं वो सामने रखोगे। एक दिन में अगर मेरे को इक्कीस या बाईस को लगता है कि आपका मेंटल प्रेशर बहुत हाई है और अकाउंट्स में फेस कर रहे हो प्रॉब्लम, एक दिन की रिवीजन रखूंगा, आपका टाइम ज्यादा नहीं लूंगा। समझ में आया? वो भी आपके पास फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी, वो भी आपके पास फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगी, उसके लिए भी पैसे नहीं देने पड़ेंगे। वहां पर भी वो जो रिवीजन होगी वन डे की, पूरा दिन उसको भी करेंगे, टीम्स या यूट्यूब पर ही रखेंगे ताकि आप मैक्सिमम अपने पास दोस्तों को बुला लेना। पूरा CA foundation accounts एक ही बारी एक ही दिन में खत्म कर देंगे। चलो वन डे रिवीजन अभी से ही कह रहे हैं। आरटीपी एमटीपी यार अपने पास खुद ट्राई करो। सोनल, मैंने आपको कॉन्सेप्ट्स बता दिया है, कोई डाउट आ रहा है अगर आपको, तो मैंने आपको डाउट पूछने से कभी मना नहीं किया। डाउट में आप सुबह अगर सवाल करते हो, रात तक मैं आपको जवाब दे ही देता हूं टेलीग्राम पर। पूरा दिन अगर मैं बिजी हूं तो मैं रात को आपको सोने से पहले जवाब देकर सोता हूं सारे बच्चों को।
चलो most welcome, everybody is most welcome. जो भी थैंक यू बोल रहे हैं, ये भी अपना फ्री ऑफ कॉस्ट है, बैच भी अपना फ्री ऑफ कॉस्ट है, रिवीजन भी अपनी फ्री ऑफ कॉस्ट ले लेंगे। इंटर का भी पहला मंथ आप लोगों के लिए ऐसा रख देंगे कि आपको पैसे ना देने पड़े। बस बात समझ में आ गई। बाकी वीडियोस यूट्यूब पर रहेंगी, आप अगर बाद में देख रहे हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से आप आगे पीछे कर कर देख सकते हैं। दोनों बैचेस जो हैं, दोनों बैचेस, पहले वाला बैच भी अभी तक यूट्यूब पर ही पड़ा हुआ है और ये वाला बैच भी यूट्यूब पर ही रहेगा, तो दोनों में से आप कोई भी बैच देख सकते हो। पर मैं प्रेफरेंस दूंगा दिसंबर 21 वाला जो ये बैच अभी चल रहा है उसको ही देखना। पहले वाला बैच जो था उसको, वो पहले वाले बच्चों के लिए था, इसमें हमने अपने लेटेस्ट मॉड्यूल के हिसाब से पढ़ाई करी है जो आईसीएआई का था, दिसंबर और मई 22। मई 22 के लिए हम ज़रूर कोई रिवीजन प्लान कर लेंगे। मई 22 वाले बच्चे जो हैं उनके लिए कोई प्रॉपर एक वन मंथ रिवीजन प्लान कर लेंगे, जिसके अंदर आपको पूरा बैच ले लिया है तो पूरा एक महीने में पूरा आराम से रिवाइज करवा देंगे। सर्वज्ञ अपने पास पहले मैथ्स खत्म करो, सर्वज्ञ मैथ्स खत्म करो, मैथ्स को पीछे नहीं छोड़ना। अगले 4 दिन बेशक मैथ्स को दे दो, रीप्लान कर लेना थोड़ा सा, लेकिन मैथ्स प्लीज खत्म कर कर अपने पास स्टार्ट करना आगे। But sir inter on other app, Aksha कौन सा other app? Inter on other app मतलब क्या? मतलब कह रहे हो कि पर्सनल ऐप पर लें, आपका कोई पर्सनल ऐप बनवा लें? अक्षा मुझे बात नहीं समझ में आई, थोड़ा डिटेल में लिखना। You are most welcome everyone. चलो भाई देख लेते हैं, इसके बारे में पता कर लेते हैं भाई ऐप वगैरह के लिए। अक्षा तुम्हारी जो बात थी वो बता देना, but sir but inter on other app का मतलब क्या था? यहाँ पर आ, सोनल आपको दे रखा है मैंने स्टडी का, स्टडी का टाइम टेबल आपको मैंने ऑलरेडी बता रखा है। रिवीजन के टाइम पे तो पूरे दिन में आपने स्टडी करनी है। 90 डे प्लान देख लो एक बार सोनल, अगर 90 डे प्लान में भी दिक्कत आ रही है, यूट्यूब पर पड़ा है, दिखा दूं कहां पर है, यूट्यूब पर पड़ा है भाई, यूट्यूब पर ही पड़ा है तुम्हारा 90 डे प्लान। उस प्लान के अंदर मैंने पढ़ने का स्केड्यूल भी दिया था, उस प्लान में रिवीजन का स्केड्यूल भी दिया था। अच्छा इंटर में ठीक है अक्षा, प्लान कर लूंगा तुम्हारे साथ बेटा। जो भी आपका इंटर का बैच रहेगा वो जूम या टीम्स पर ही लेंगे, जो आपका डेडिकेटेड होगा, जो थोड़ा लाइट वर्जन होगा। यूट्यूब पे आई नो थोड़ा बैंडविड्थ ज़्यादा कंज्यूम होता है। दिसंबर 21 वालों के लिए ये बैच रहेगा, मई वालों के लिए भी यही बैच है। ये पिछला बैच अपलोडेड है और 90 डे प्लान सोनल यहाँ पर पड़ा है। ये इनसाइट्स बाय iWision में आओगे, यहाँ पर नीचे पड़ा है 90 डे प्लान, प्लीज इसको एक बार देख लो। ये अभी तो खैर वो चल रही है अपने पास ऐड चल रही है, पर तुम समझ गई हो मेरे हिसाब से।
पहले ही पता लगा है तो अब मेहनत कर लो भाई, थोड़ा सा वीडियोस यहीं पर ही हैं, देख लेंगे, चलो प्लान कर लेंगे भाई, प्लान कर लेंगे। अभी इंटर की बातों पर तुम क्यों आ गए, अभी इंटर की बातें छोड़ दो। सीए इंटर में क्या करने वाले हैं, अभी फाउंडेशन पर फोकस करो अपना। जब तुम फ्री हो जाओगे ना, सुनो मेरी बात, अभी तुम 19 को फ्री हो जाओ जरा, 19 दिसंबर को बातें करेंगे, Telegram group को ओपन कर देंगे, तुम्हें उस दिन जितनी बातें करनी हो 19 दिसंबर को शाम को आकर आराम से बातें करेंगे अपने पास। सीए इंटर की भी बात करेंगे, तुम्हारे पेपर कैसे हुए वो भी बात करेंगे, तुम्हारे और क्या माइंडसेट चल रहा है, क्या करना चाहते हो, सारी बातें करेंगे। चलो 4 घंटे की, हाँ 4 घंटे, हाँ कर लेंगे अक्षा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने तो आपको बोला ही है, हम कोई ऐसी जगह रखेंगे जहां पर आप कन्वीनियंटली पढ़ पाएंगे। चलो मोस्ट वेलकम एवरीवन। भाई सारे बच्चों का ध्यान रखेंगे, सारे बच्चों का ध्यान रखेंगे, चिंता क्यों करते हो तुम लोग। अभी पहले तुम फाउंडेशन के लिए तो अपीयर हो जाओ। आरटीपी एमटीपी अगर अभी तक नहीं पिक किया तो सिर्फ इस वाले अटेम्प्ट की पिक करना। अगर अभी तक आरटीपी एमटीपी नहीं पिक करी है किसी बच्चे ने तो सिर्फ ये करंट, करंट अटेम्प्ट की जो आरटीपी जो तुम्हारा दिसंबर के लिए निकली है सिर्फ वही पिक करना। चलो thank you so much Aksha, I really appreciate your efforts कि आप लोग इतना मेहनत कर रहे हो, इसी तरह मेहनत करते रहो। बाय बाय एवरीवन। तुम्हारी फेयरवेल भी हो गई है, बाकी आपको दो चीज़ें हमने बतानी है, हम आपको बता देंगे। फुल डे रिवीजन पहले हम रखेंगे अपना Personal Mentoring session 21 या 22 को, जहां पर आकर तुम बात कर लेना, टीम्स या जूम पर रखेंगे। फिर 21 या 22 को अगर लगा तो 22 को एक फुल डे रिवीजन रख लेंगे, ताकि तुम्हारा फुल डे जो है अकाउंट्स रिवाइज हो जाए। और तुम्हें 21-22 का मैंने बीच में ब्रेक भी दिया था 2 दिन का, याद होगा तो 90 डे प्लान में ही था ये। फिर उसके बाद क्या है अपने पास, जब तुम 19 दिसंबर को फ्री हो जाओगे तो टेलीग्राम पर बातें करेंगे और बातें करेंगे कि सर सीए इंटर के लिए क्या करना है, सीए इंटर के लिए क्या करना है, फिर टेलीग्राम पर बातें करेंगे। अभी के लिए अब हमारी जर्नी थोड़े दिनों के लिए पॉज हो रही है, खत्म नहीं हो रही, पॉज हो रही है। पॉज पर डाल रहे हैं हम लोगों का मिलना, पर ऐसा नहीं है तुम काम करना छोड़ दो, काम करते रहना। 21 तारीख या 22 तारीख के आसपास Personal Mentoring session में मिलेंगे। चलो जी, चलो bye bye everyone, have a very good day, all the very best for your exams. मेहनत करते रहो, रिजल्ट ज़रूर मिलेंगे। आज जो बातें बताई हैं आखिरी एक घंटे में, उसको अपने पास याद रखना और उसी को इम्प्लीमेंट करना पूरी लाइफ लॉन्ग, ठीक है। बाय बाय, सायोनारा। ओके जी, बाय बाय। चलो भागो अब फटाफट से।